Hello everyone, Rakhi Khosla channel में आपका स्वागत है। लॉन्ग शॉर्ट वीडियोस के साथ साथ आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की वीडियो भी इस चैनल पर देखने को मिलेगी, जो ना सिर्फ एग्जाम की तैयारी के लिए बेनिफिशियल होने वाली है, बल्कि बच्चों से लेकर बड़ों तक हर किसी के लिए नॉलेजेबल साबित होगी। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस प्रश्न का जवाब आज तक एक रहस्य बना हुआ है कि धरती कैसे बनी, धरती पर पहला जीव कौन सा था। इस विषय पर विज्ञान और धर्म दोनों के अपने अपने तर्क हैं, लेकिन आज के इस Master class में हम फिर से आपको जीवन से लेकर जैन धर्म तक का संपूर्ण इतिहास कहानी की तरह क्रमबद्ध तरीके से बताने जा रहे हैं। हमारा किसी भी धर्म के साथ कोई मतभेद नहीं है। हमारा काम शिक्षा और तथ्यों की दृष्टि से सिर्फ अपने देश के इतिहास को बताना है। तो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। धार्मिक ग्रंथों पर विश्वास करने वालों ने कहा कि सृष्टि की रचना ब्रह्मा जी ने की और ब्रह्मा जी की उत्पत्ति भगवान विष्णु के नाभि से हुई। भगवान विष्णु आदि अनंत शिव के अवतार हैं और स्वयं शिव निराकार हैं और प्रकृति यानी नारी शक्ति शिव की साकार शक्ति है। शिव पुरुष है तो प्रकृति नारी है। जन्म देने की शक्ति केवल नारी में है, इसीलिए प्रकृति माँ है। ब्रह्मांड माँ शक्ति है। इन्हीं की इच्छा से शिशु गर्भ में आता है, सांस लेता है और धरती पर आकर जब वह अपने नेत्र खोलता है तो देखने की शक्ति भी यही देती है, यानी नेत्र ज्योति भी यही है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार सृष्टि की रचना से पूर्व चारों तरफ अंधकार था। अंधकार का कोई आकार नहीं, इसीलिए सिर्फ एक अजीब सा सन्नाटा था, मानो कोई जीवन ना हो। लेकिन जीवन था, क्योंकि अतीत बीत जाता है पर समाप्त नहीं होता। भले ही उसके प्रमाण हमारे पास हो या ना हो, पर यह सत्य है कि आदि शक्ति ही माँ सरस्वती, माँ लक्ष्मी, माँ काली, माँ दुर्गा, माँ सीता, माँ राधा, माँ रुक्मणी है। इसी नारी शक्ति ने ही जन्म दिया राम को, कृष्ण को, महावीर को, बुद्ध को, नानक को, कबीर को। नारी ने सीता बनकर अपने राम के साथ वनवास काटा। सावित्री बनकर अपने पति के प्राणों की रक्षा के लिए यमराज से लड़ी। सीता का अपहरण रावण ने किया, लेकिन अग्नि परीक्षा देनी पड़ी सीता को। व्यवस्था और परंपरा के नाम पर द्रौपदी को 5 पतियों में बांटा गया, लेकिन उसके अपनों ने ही भरी सभा में उसे खत्म करने का प्रयास किया और इस भूल का परिणाम हुआ भीषण युद्ध, महाभारत, कौरव वंश का संपूर्ण नाश। जब जब पाप का घड़ा भरा, सृष्टि का संपूर्ण विनाश हुआ। प्रकृति की इस क्रोध अग्नि से संपूर्ण सृष्टि से जीवन ही समाप्त हो गया। अगर कुछ रहा तो सिर्फ अंधकार और एक अजीब सा सन्नाटा। अतीत मरता नहीं, समय चक्र रुकता नहीं। लंबे अंतराल के बाद एक बार फिर उसी अंधकार में एक हलचल हुई, एक इच्छा जागी और अंधकार को चीरता हुआ एक प्रकाश रूपी आत्मा का जन्म हुआ।
ब्रह्मा की शक्ति, शिव शक्ति आदि शक्ति का जन्म हुआ। शिव और शिव शक्ति ने संपूर्ण वातावरण में फैले गहन अंधकार, सन्नाटा और शून्यता को भरने के लिए सृष्टि की रचना के लिए सबसे पहले पंचतत्व, आकाश, वायु, जल, अग्नि, पृथ्वी एवं ग्रह नक्षत्रों की रचना की। सृष्टि कल्याण में अपनी इस रचना को गतिमान और शक्तिमान बनाने के लिए शिव शक्ति ने प्रथम 6 रागों भैरव, श्री, बसंत, मेघ, मल्हार व नट नारायण पर आदि नृत्य आरंभ किया। मानव के रहने के लिए सृष्टि की रचना का निर्माण होना था। नारी और पुरुष के सहयोग के बिना सृष्टि की रचना असंभव थी। इसीलिए माँ शक्ति ने प्रकृति स्वरूपा माँ सरस्वती, माँ लक्ष्मी, माँ काली को उत्पन्न किया। आदि शक्ति ने माँ सरस्वती को विद्या, बुद्धि, ज्ञान और कला, माँ लक्ष्मी को वैभव, धन संपत्ति, माँ काली को युद्ध और शांति, बल शक्ति तथा अस्त्र शस्त्र की स्वामिनी की शक्ति प्रदान की और इन्हें सृष्टि की रचना का दायित्व सौंपा। तीनों देवियों की शक्ति से पाताल लोक में भूचाल आया। निंदा स्तुति की राख से धरती का निर्माण हुआ। आदि अनंत देवों के देव महादेव ने भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी को सृष्टि कामना से उत्पन्न किया। ब्रह्मा जी ने ब्रह्मलोक में पंच तत्व से स्वर्ग लोक की रचना की। उसके बाद 7 समुद्रों से घिरी सप्तद्वीप पृथ्वी की रचना की। पृथ्वी लोक की रचना के बाद ब्रह्मा जी ने पाताल लोक और नरक की स्थापना की। पाताल लोक के साथ ही वहाँ रहने वाले असुरों की उत्पत्ति हुई। उसके बाद ब्रह्मा जी ने सप्त ऋषियों, फिर कामदेव, वसंत, नारायण और सृष्टि से प्रकट होने वाले प्रथम पुरुष मनु और प्रथम नारी शतरूपा को प्रकट किया। मनु और शतरूपा ने पति पत्नी बनकर सृष्टि को आगे बढ़ाने का कार्य किया। इस प्रकार ब्रह्मा जी ने सृष्टि की रचना का कार्य पूर्ण किया और भगवान विष्णु सृष्टि के पालनहार के रूप में आज भी विद्यमान हैं। तो आपने सुना धार्मिक दृष्टिकोण से सृष्टि की उत्पत्ति कैसे हुई। हिस्ट्री के पहले चैप्टर में आपने जाना धार्मिक दृष्टि से सृष्टि और मनुष्य का जन्म कैसे हुआ। लेकिन दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जो धार्मिक तथ्यों को सिर्फ काल्पनिक मानते हैं और विज्ञान को तवज्जो देते हैं। तो आइए विज्ञान क्या कहता है इसे भी जानते हैं। मनुष्य के लिए जीवन का सबसे बड़ा रहस्य क्या है? यही कि मनुष्य धरती पर कैसे आया। अब इस सवाल के जवाब में विज्ञान के अनुसार कोई कहेगा कि हमारे पूर्वज बंदर, चिंपैंजी, आदि मानव और यहाँ तक कि कोई कहेगा डायनासोर थे। लेकिन अगर हम आपको यह कहें कि हमारे पूर्वज बंदर, चिंपैंजी, आदि मानव या डायनासोर नहीं बल्कि पानी में रहने वाले जीव थे। इस रहस्य को जानने के लिए हम कम शब्दों में सबसे पहले विज्ञान के अनुसार जानेंगे कि जीवन से पहले क्या था। जीवन से पहले ना सूरज था, ना चांद सितारे, ना समुद्र, ना ही प्रकृति। अगर कुछ था तो चारों तरफ सिर्फ अंधकार, सन्नाटा और खालीपन। ब्रह्मांड में सिर्फ धूल के बादल और विभिन्न प्रकार की गैस थी। वक्त के साथ साथ धूल के बादलों पर गैस की ऊर्जा कम होने लगी।
जिससे आपस में टकराने के कारण भयंकर विस्फोट हुआ। विस्फोट के कारण धूल के बादलों में पाए जाने वाले रेडियो एक्टिव पदार्थ अंतरिक्ष में फैल गए, जिससे ग्रेविटी का निर्माण हुआ। ग्रेविटी के कारण अंतरिक्ष में पाई जाने वाली अन्य गैसों में हाइड्रोजन और हीलियम गैस बीच में इकट्ठा होने लगे, जिसके कारण भारी दबाव से ऐसा भयंकर विस्फोट हुआ कि चारों तरफ से अंधकार को दूर करने वाले सूरज का जन्म हुआ। साथ ही कई अन्य छोटे छोटे ग्रहों के बनने से हमारे सौर मंडल का जन्म हुआ। सूर्य के जन्म से प्रकाश तो आ गया, लेकिन जीवन अभी भी संभव नहीं हुआ। गुरुत्वाकर्षण के कारण पत्थर और चट्टान आपस में टकराने लगे, जिससे धरती पर विस्फोट का क्रम चलता रहा। विस्फोट के कारण धरती आग के गोले की तरह होती जा रही थी। गर्म वातावरण के कारण आसपास कुछ भी नहीं था और अगर कुछ था तो सिर्फ उबलता लावा। ऐसे में पृथ्वी पर जीवन के लिए वातावरण का स्थिर होना और ठंडा होना अत्यंत आवश्यक था। वक्त के साथ साथ धीरे धीरे अंतरिक्ष में धूल के बादल और गैस बड़े बड़े उल्कापिंड और पत्थरों में परिवर्तित होने लगे, जिसके कारण पृथ्वी पर उल्कापिंडों की बरसात हुई। उल्कापिंडों में नमक, पानी और मिनरल्स था। भारी मात्रा में उल्कापिंड गिरने से पृथ्वी की ऊपरी सतह पर पानी एकत्रित होने लगा। पृथ्वी पूरी तरह पानी से ढक रही थी, जिसके कारण पृथ्वी पर समुद्र की उत्पत्ति हुई और देखते ही देखते समुद्र का विशाल साम्राज्य बन गया। तक आपने देखा कि सृष्टि के निर्माण से पहले किस तरह करोड़ों साल तक अंतरिक्ष से लेकर धरती तक सिर्फ भयंकर विस्फोट और उल्कापिंडों की बरसात हुई। उल्कापिंडों की वर्षा से पृथ्वी पर पानी की मात्रा बढ़ने लगी और पृथ्वी एक विशालकाय समुद्र में परिवर्तित हो गई। तब पृथ्वी पर अधिकांश मात्रा में पानी ही पानी था। वैज्ञानिक अल्फ्रेड वेगनर सहित अन्य वैज्ञानिकों का कहना है कि शुरुआत में पृथ्वी पर सिर्फ एक ही उपमहाद्वीप था, जिसका नाम था पेंजिया। सृष्टि निर्माण के दौरान वैज्ञानिकों ने पृथ्वी के स्वरूप को पेंजिया नाम दिया। पेंजिया को चारों ओर से एक विशाल महासागर घेरे हुए था। उसका नाम वैज्ञानिकों ने पैंथालासा रखा। भूवैज्ञानिक पेंजिया का अस्तित्व लगभग 250 मिलियन वर्ष पहले मानते हैं, जबकि आध्यात्मिक ज्ञान की बात करें तो आध्यात्मिक ज्ञान की कुछ शाखाएं इसे सिर्फ 5000 वर्ष पुरानी घटना मानती है। वैज्ञानिकों का कहना है कि 18 करोड़ साल पहले पेंजिया टूटने लगा और अपने शुरुआती समय में यह दो टुकड़ों में विभाजित हो गया, एक उत्तरी हिस्सा और दूसरा दक्षिणी हिस्सा। उत्तरी हिस्से को लॉरेशिया नाम दिया गया और दक्षिणी हिस्से को गोंडवाना लैंड कहा गया। पेंजिया के जब दो हिस्से हुए तब इन दोनों के बीच एक विशाल महासागर बन गया था, जिसका नाम रखा गया थेटिस। और इसके अलावा जो 7 महाद्वीप बने वह इन्हीं दोनों उत्तरी और दक्षिणी हिस्से के भाग थे। अगर हम बात करें उत्तरी हिस्से की तो उत्तरी हिस्से में आज का उत्तरी अमेरिका, यूरोप और एशिया शामिल थे। वहीं दक्षिणी हिस्से में अफ्रीका, अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया शामिल थे। भारत जो आज एशिया का हिस्सा है, वह गोंडवाना लैंड में अफ्रीका, अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया के बीच धंसा हुआ था। लेकिन भूवैज्ञानिक अल्फ्रेड वेगनार के अनुसार लगभग 10 करोड़ वर्ष पहले भारत एशिया महाद्वीप की तरफ जब खिसक रहा था और इसकी रफ्तार इतनी धीमी थी कि शायद मैं और आप इसे महसूस भी न कर सके। ठीक वैसे ही जैसे पृथ्वी घूमती रहती है, लेकिन हमें यह नहीं पता चलता कि पृथ्वी घूम रही है। और इस तरह काफी लंबे समय बाद भारत एशिया महाद्वीप से जब टकरा गया, जिसके कारण इनके बीच की धरती ऊपर की तरफ उठने लगी और एक विशाल पर्वत का निर्माण हुआ, जिसे आज हम हिमालय पर्वत कहते हैं। समय के साथ साथ धीरे धीरे गोंडवाना लैंड 5 भागों में विभक्त हो गया, जिनमें अफ्रीका, दक्षिणी अमेरिका, कोयमूर, ऑस्ट्रेलिया और आर्कटिक बने और इन्हें गोंडवाना के पंच महाद्वीप कहते हैं। कहा जाता है कि गोंडवाना लैंड में ही मानव की उत्पत्ति हुई और आदिवासी ही प्रथम मानव उत्पत्ति थे। लेकिन अधिकांश लोगों का यह मानना है कि भारतीय आदिवासी अफ्रीका से आकर बसे थे, इसीलिए यह भारतीय नहीं है। लेकिन यह बात कितनी सच है, इस बारे में भी हम आगे आने वाली वीडियो में बात करेंगे। लेकिन फिलहाल गोंडवाना लैंड और लोरेशिया लैंड कोई प्रांत नहीं है, यह सिर्फ एक लैंड है और लोरेशिया एक लैंड था जो गोंडवाना लैंड से अलग था। लेकिन पृथ्वी पर समुद्र का विशाल साम्राज्य होने के बावजूद भी पृथ्वी के अंदर का हिस्सा अभी भी अत्यंत गर्म था। तो फिर सोचने वाली बात यह है कि पानी के अंदर जीवन कब और कैसे संभव हुआ? इसका जवाब है ज्वालामुखी का निर्माण। दरअसल पृथ्वी की सतह के अंदर का हिस्सा गर्म और पृथ्वी का ऊपरी हिस्सा ठंडा होने के कारण पृथ्वी के अंदर की गर्मी बाहर नहीं निकल पाई, जिसके कारण ज्वालामुखियों का निर्माण हुआ। ज्वालामुखी के फटने से पृथ्वी के गर्भ में छुपे बहुत सारे मटेरियल्स, मेटल्स और गैस, जिनमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन भी था, एक साथ बाहर निकलने लगे, जिससे पृथ्वी धीरे धीरे ठंडी होने लगी और वातावरण स्थिर होने लगा। लेकिन अब सवाल यह उठता है कि जब वातावरण स्थिर हो गया था तो जमीन के अंदर ही सबसे पहले जीवन क्यों उत्पन्न हुआ? इसका कारण है पृथ्वी पर ओजोन लेयर का पतला होना। ओजोन लेयर सूर्य की हानिकारक किरणों को पृथ्वी पर आने से रोक नहीं पा रही थी, जिसके कारण पृथ्वी के ऊपरी सतह पर जीवन संभव नहीं था। लेकिन ज्वालामुखी के निकलने से समुद्र का पानी केमिकल युक्त होता जा रहा था, जिसके कारण पानी में जीवन की शुरुआत हुई। सूक्ष्म जीवों का जन्म हुआ जो सिंगल सेल बैक्टीरिया कहलाए। हालांकि धरती पर जिंदगी किस रूप में पैदा हुई यह एक रहस्य है, लेकिन इन सूक्ष्म जीवों के कारण वातावरण में ऑक्सीजन फैलने लगा। ऑक्सीजन आने की वजह से ओजोन लेयर मोटी होने लगी, और सूर्य से निकलने वाले हानिकारक किरणों का प्रभाव भी कम हो गया, जिससे यह सूक्ष्म जीव धीरे धीरे विकसित होकर समुद्री जीव में परिवर्तित होने लगे और पृथ्वी के ज्यादातर हिस्सों में फैल गए। इन्हीं समुद्री जीव में उत्पन्न हुए ऐसे जीव जो कहीं न कहीं हमारे शरीर के कई अंगों से मेल खाते हैं, जो आज से कई हजार साल पहले हमारे पूर्वजों के अंदर विकसित हुई। पिकाया एक ऐसे जीव थे जो अपने शरीर में रीढ़ की हड्डी को विकसित कर लिए थे, जो आगे चलकर हमें मिले। ऐसे ही मछली और इंसान में पाया जाने वाला गिल स्लिट्स है। इसी तरह माँ के गर्भ में जब बच्चा 5वें और 6ठे महीने में होता है तो उनमें एक पूंछ भी विकसित होती है, जो माँ के गर्भ में उस समय तक रीढ़ का हिस्सा होती है, लेकिन आगे विकसित होकर यह रीढ़ के निचले हिस्से में बदल जाती है। ऐसे ही समुद्री जीव में टिकटालिक मछली समुद्र से बाहर आने लगी और समुद्र से बाहर के वातावरण अनुसार अपने अंग को विकसित करते हुए जमीन में ज्यादा समय तक रहने लगे और इस तरह आगे चलकर पानी में रहने वाले यह जीव डायनासोर, बर्ड्स, मैमल्स, चिंपैंजी, बंदर और अंत में मनुष्य में विकसित होने वाले आदि मानव हमारे पूर्वज बने। लेकिन सृष्टि और मनुष्य की उत्पत्ति का समय अभी भी नहीं आया था। अभी तो समुद्री जीव धीरे धीरे विकसित हो रहे थे और इन्हीं समुद्री जीव में से कुछ शक्तिशाली विशालकाय जीव बने जो डायनासोर से भी 30 साल करोड़ पहले के जीव थे, जो वक्त के साथ साथ ऐसे विलुप्त हुए जिनका अवशेष भी इतिहास में उपलब्ध नहीं है। लेकिन जब डायनासोर आए तो उनके काल को मेसोजोइक एरा कहा जाता है। मेसोजोइक एरा आज से 24.5 करोड़ साल पहले का समय था, जब धरती, आकाश और पानी में राज करने वाले शक्तिशाली विशालकाय डायनासोर का काल आया तो उन्होंने आतंक का ऐसा तांडव मचाया कि धरती पर रहने वाले छोटे प्रजाति के जो जीव थे वे मांसाहारी डायनासोर का शिकार बनते जा रहे थे। ऐसे में मैमल्स जो देखने में चूहे की तरह थे, उन्होंने डायनासोर के आतंक और अत्यंत गर्मी से बचने के लिए उपाय निकाल लिया था और अब वह धरती को छोड़कर धरती के अंदर छिपकर रहने लगे थे। जिंदा रहने के लिए इन्होंने सब कुछ खाना शुरू कर दिया, लेकिन इस छोटी प्रजाति के जीव मैमल्स को इस बात का अंदाजा भी नहीं था कि धरती, आकाश और पानी तीनों जगह राज करने वाले शक्तिशाली विशालकाय डायनासोर का एक दिन अंत हो जाएगा और धरती पर इन्हीं का राज होगा। 16 करोड़ साल तक धरती पर राज करने वाले डायनासोर का अंत तब हुआ जब पृथ्वी पर 10 किलोमीटर व्यास वाला एस्टेरॉयड सीधे धरती की ओर बढ़ रहा था। धरती के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र में घुसते ही इसकी रफ्तार और भी तेज हो गई और एक आग के गोले में बदल गई। एस्टेरॉयड के जमीन से टकराते ही बहुत भयंकर विस्फोट हुआ, जिसके कारण उस समय धरती, आकाश और पानी में रहने वाले डायनासोर सहित सभी जीवों का अंत हो गया। लेकिन धरती के अंदर रहने वाले मैमल्स के लिए यह विस्फोट वरदान साबित हुआ। मैमल्स धरती के अंदर से निकलकर धरती पर आने लगे और धीरे धीरे उन्होंने नए तरह के भोजन और जीने के लिए एक नए तरीकों की खोज शुरू कर दी। और अब यह छोटी प्रजाति के मैमल्स समय के साथ साथ आकार में बड़े होने लगे। मैमल्स को मनुष्य का प्राचीन पूर्वज कहा जाता है, लेकिन अभी भी यह मनुष्य की बनावट से कोसों दूर थे। मनुष्य की उत्पत्ति का सिद्धांत हर धर्म में अलग अलग है, जिसका जवाब विज्ञान अपने तरीके से देता है और धर्म अपने तरीके से। हिंदू धर्म में जहां मनुष्य को बंदर से नहीं जोड़ा गया है, तो वहीं वैज्ञानिक दृष्टि से देखने पर हमें पता चलता है कि पृथ्वी पर जहां मैमल्स विकसित होकर एक जगह से दूसरी जगह जीवन यापन कर रहे थे और धीरे धीरे आगे चलकर कई प्रजातियों में बढ़ गए थे, वहीं दूसरी तरफ पृथ्वी के दूसरे छोर पर एक नई पर्वत श्रृंखला का निर्माण हो रहा था। आज से करीब 40 लाख साल पहले अफ्रीका के पूर्वी इलाके में एक नए पर्वत श्रृंखला का निर्माण हुआ, जिसका नाम था ईस्ट अफ्रीकन रिफ्ट वैली। बहुत से वैज्ञानिक मानते हैं कि मनुष्य जाति अपनी शुरुआती काल में इसी रिफ्ट घाटी में विकसित हुई, क्योंकि यहाँ आधुनिक मानवों की पूर्वज नस्लों के लाखों वर्ष पुराने अवशेष मिले हैं। इनमें प्रसिद्ध लूसी नाम की 30 लाख पुरानी स्त्री के अवशेष भी शामिल हैं। हालांकि लूसी नाम को अनौपचारिक नाम दिया गया है। ऑस्ट्रेलोपिथेकस अफरेंसिस एक विलुप्त मानव नुमा होमिनिड नस्ल थी जो 40 से 30 लाख वर्ष पूर्व जीवित थी। इनका शरीर पतला हुआ करता था और माना जाता था कि अफरेंसिस दो प्राणी शाखाओं के पूर्वज थे, ऑस्ट्रेलोपिथेकस और होमो। आधुनिक मानव इसी होमो शाखा के प्राणी हैं। ऑस्ट्रेलोपिथेकस दक्षिण अफ्रीका में निवास करने वाला वानर मानव था। मानव सभ्यता की अगर हम बात करें तो मानव सभ्यता के इतिहास के बारे में जो हमें सबसे पहले जिक्र जिसका आता है, या यूं कहें कि जिसके बारे में हमें सबसे पहले पता चलता है, वो है सीहोर जिले के हथनौर का। यह नर्मदा नदी के किनारे बसा एक गांव है। यह गांव 5 दिसंबर 1982 को तब विश्व पटल पर सामने आया था जब पता चला कि यहाँ मानव की उत्पत्ति हुई है, यानी कि यहीं से ही मानव की उत्पत्ति हुई। इसी प्राचीन मानव को वैज्ञानिकों ने नर्मदा मानव नाम दिया। इसके बाद अब तक दुनिया में कहीं भी इससे पुराने मानव जीवाश्म नहीं मिले हैं। और अगर हम बात करें कि नर्मदा नदी से ही आखिर क्यों मानव उत्पत्ति हुई, तो इसका उत्तर है जिस नदी का धरती पर पहला उद्गम हुआ वह है नर्मदा नदी। नर्मदा नदी का संधि विच्छेद करे तो नर और मादा है, यानी कि पुरुष और स्त्री। हालांकि नर्मदा नदी से संबंधित कई लोकप्रिय कथाएं हैं, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि इस नर्मदा नदी से पहले जीव की उत्पत्ति हुई और जिसका जन्म स्थल है अमरकंटक। नर्मदा नदी सहित उसके आसपास की जो नदियां हैं, वहां के दर्रे खुर्रे से जो भी अवशेष मिले हैं, जैसे औजार, शिलाश्रय, चित्रलिपि, वह यह दर्शाते हैं कि यहाँ आदि मानव निवास करते थे और यह पूरा घटना चक्र पूरा पाषाण काल का बताया जाता है।
जब प्राकृतिक रूप से ईस्ट अफ्रीकन रिफ्ट वैली बनकर तैयार हो रही थी, तब ये पर्वत यहाँ आने वाले मानसूनी हवाओं के लिए एक अवरोध बन गई थी और इस वजह से यहाँ के जंगलों में बारिश होनी बंद हो गई। पर इसी जंगलों में रहते थे एप्स। इनका दिमाग एक संतरे के जैसे बड़ा था और आकार में यह 4 फीट लंबे होते थे। यह पेड़ पर रहते थे जहां उनको खाने की कोई समस्या नहीं होती थी। लेकिन अब यहाँ समय के साथ साथ सूखा पड़ने लगा। जब बारिश के बिना पूरा जंगल सूख गया तो इन एप्स के लिए खाने की समस्या उत्पन्न हो गई। खाने की तलाश में इन्होंने पेड़ों से नीचे उतरना शुरू किया। फिर धीरे धीरे कई हजार सालों के विकास क्रम के बाद हमारे पूर्वज दो पैरों से चलने लगे। खड़े होकर यह सभी दिशाओं में काफी दूर तक देख सकते थे और अपने घातक दुश्मनों, बड़े बड़े जानवरों से अपनी सुरक्षा कर सकते थे। इससे ऊर्जा कम खर्च होती थी और यह चलते हुए भी खा सकते थे। अब इनका दिमाग भी तेजी से बढ़ रहा था। ये धीरे धीरे होशियार बनते जा रहे थे। समय के साथ साथ इन्होंने पत्थरों से हथियार बनाना, उनसे शिकार करना सीख लिया था और उन्हीं पत्थरों से आग की खोज कर भोजन पकाकर खाना सीख लिया था। आग की खोज हमारे पूर्वजों के लिए सबसे बड़ी खोज थी। आग में पका मांस को चबाने से कम ऊर्जा खर्च होती थी और इसी वजह से यह ऊर्जा अब इनके दिमाग में खर्च होने लगी, जिससे हमारे पूर्वजों का दिमाग अब काफी बड़ा हो चुका था। ऊर्जा आने से इनके गले की बंद कोशिकाएं भी खुलने लगी। अब इन्होंने अपने संदेश को दूसरों तक पहुंचाने के लिए अलग अलग आवाज निकालना शुरू किया। इससे हमारे पूर्वजों में भाषा का निर्माण हुआ, जिसकी वजह से हम आज बातचीत कर सकते हैं और यह हमारी सबसे बड़ी उपलब्धि है। यह वह आखिरी विकास क्रम था जिसके बाद विकसित होकर हम इंसान बने। लेकिन कहा जाता है कि अफ्रीका की अपेक्षा भारत में मानव बाद में बसे। मानव के प्राचीनतम अस्तित्व का संकेत ग्लेशियन काल के बताए जाते हैं। मानव धरती पर प्लाइस्टोसीन के आरंभ में पैदा हुआ। यह वह युग था जो आज से लगभग 25 लाख वर्ष पहले शुरू हुआ और आज से 12,000 वर्ष पहले समाप्त हुआ, क्योंकि इस युग में पृथ्वी का अधिकांश भाग हिम से ढका हुआ था, जिनमें हिमालय का भी विस्तृत क्षेत्र आता है। अत्यधिक ठंड के कारण यहाँ जीवन संभव नहीं था, लेकिन पर्यावरण के बदलते रहने से अधिकांश हिम पिघल गई और बहुत सी हिम चादरें लुप्त हो गई। वानर मानव से आधुनिक मानव बनने तक के इस सफर में क्या क्या परिवर्तन हुए। खाने की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह घूमने वाले यह वानर कब और कैसे स्थायी समाज में रहने लगे, कैसे सभ्यता और संस्कृति का निर्माण हुआ, यह सब जानने के लिए सुनते रहिए origin the series of Indian history. अब तक हमने जाना कि जलवायु परिवर्तन और खाने की तलाश ने आदि मानव को बहुत बुद्धिमान बना दिया था। उन्हें हाथों से वस्तुओं को पकड़ना, पत्थरों का इस्तेमाल कर आग जलाना, हथियार बनाना सीख लिया था। उन्होंने सबसे पहला औजार कुल्हाड़ी बनाया और फिर यहीं से शुरू हुआ जीवन का एक नया काल, जिसे हम पूरा पाषाण काल यानी स्टोन एज कहते हैं।
पूरा पाषाण काल उस काल को कहते हैं जिसमें साक्ष्य के रूप में मिले पत्थरों से हम उस काल के बारे में जानते हैं। पूरा पाषाण काल के बारे में हमें पता नहीं चलता अगर भारत में सबसे पहले रॉबर्ट ब्रूस फुट ने मानव अवशेषों का शोध कार्य शुरू न किया होता। 24 वर्ष की आयु में फुट ब्रिटेन से भारत आए और उन्होंने उस समय के मानव जीवन का पता लगाने के लिए सबसे पहले प्री हिस्ट्री यानी प्राग ऐतिहासिक काल के तीन कालखंडों पूरा पाषाण काल, कांस्य युग और लौह युग का अध्ययन किया। अपने शोध कार्य के दौरान उन्होंने सबसे पहले 1863 में हाथ की कुल्हाड़ियां मिली। इस खोज ने उनके अंदर और भी जिज्ञासा पैदा कर दी। अध्ययन और खोज के कई वर्षों बाद 1820 में जर्गरस थॉम्सन ने साक्ष्यों के आधार पर यह जाना कि प्राग ऐतिहासिक काल में आदि मानव जिस आखेट यानी औजारों का इस्तेमाल करते थे, अपनी सुविधाओं के लिए जिस तरह के धातुओं का इस्तेमाल करते थे, उनमें पत्थर, कांस्य और लोहे के प्रमाण मिलते हैं। साथ ही साथ पशुओं की हड्डियों से बनाए गए हथियार भी प्रमाण के रूप में मिले हैं। लेकिन इन आदि मानव को अपने विवेक से पत्थर से लौह युग तक पहुंचने में कई वर्ष लग गए। मानव ने अपने जीवन का सबसे लंबा समय पूरा पाषाण काल में बिताया था, लेकिन तब तक उन्हें कृषि और पशुपालन की कोई जानकारी नहीं थी। धीरे धीरे जैसे जैसे विकास की गति आगे बढ़ी, पूरा पाषाण से मध्य पाषाण युग में आते आते उन्होंने पशुपालन सीख लिया और शिकार व सुरक्षा की दृष्टि से उन्होंने अपना सबसे पहला पालतू पशु कुत्ता बनाया। लेकिन विधिवत तरीके से पशुपालन के प्रथम शुरुआत नवपाषाण काल में हुई। इस युग में आदिमानव ने कृषि की खोज की। कृषि में उनको बहुत फायदा नजर आया। अब उन्हें भोजन की तलाश में इधर उधर घूमना नहीं पड़ रहा था, जिससे उनका काफी समय बच गया और इस खाली समय में वह कृषि के अलावा पत्थर के औजार, बर्तन काटने तथा बुनने के काम में खुद को लगा सकते थे। किसी पर भी किसी कार्य का कोई दबाव नहीं था। जिन्हें जिस कार्य में महारत हासिल थी वह उस कार्य को कर रहा था, जिससे श्रम विभाजन की प्रणाली शुरू हुई और फिर यहीं से शुरुआत हुई समाज के स्थायी और सामूहिक निवास की कहानी। और इस तरह आदि मानव आधुनिक मानव में, जिसे होमोस्पेसियंस यानी मानव कहते हैं, में अवतरित हो गया। समूह में और आवास बनाकर रहने के पुरातात्विक व लिखित प्रमाण हमें भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में देखने को मिलता है, जहां नगरों के रूप में विकसित भारत की सबसे प्राचीन हड़प्पा सभ्यता यानी सिंधु घाटी सभ्यता का पता चला। इसीलिए हड़प्पा संस्कृति को आदि ऐतिहासिक सभ्यता के रूप में जानते हैं। हालांकि कांस्य युग की सभ्यता में हड़प्पा संस्कृति सबसे पुरानी नहीं है। यह सभ्यता प्रथम इसलिए कहलाई क्योंकि इसके पुरातात्विक या लिखित प्रमाण हमें बताते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता भारत की प्रथम ज्ञात सभ्यता है। इस समय की लिपि भावचित्रात्मक थी, इसीलिए पुरातात्विक व शोधकर्ताओं द्वारा इस लिपि को पढ़ा नहीं जा सका। लेकिन इस सभ्यता में मिले प्रमाणों से यह पता चलता है कि आदि मानव चित्रकारी भी करते थे।
इस सभ्यता के अस्तित्व के बारे में 20वीं सदी के तीसरे दशक में पता लगा, जब एक यूरोपीय अधिकारी चार्ल्स मेसन 1826 में भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्र का दौरा करने भारत आए। अंग्रेजों की नजर हमेशा से ही भारत पर थी, इसीलिए यहाँ समय समय पर विदेशी भ्रमण के नाम पर दौरे पर आते रहते थे। चार्ल्स मैसन ने दौरे के दौरान हड़प्पा क्षेत्र में जमीन के अंदर दबे पुरातन अवशेषों का निरीक्षण किया और 1842 में एक अंग्रेजी न्यूज़पेपर में अपने लेख के माध्यम से हड़प्पा के पुरातन अवशेषों का जिक्र पूरे देश के सामने कर दिया। उसके बाद से खुदाई और खोज का सिलसिला शुरू हुआ। 1853 से 1856 के बीच जब पाकिस्तान में लाहौर से कराची तक के लिए रेलवे ट्रैक का निर्माण किया जा रहा था, तब रेलवे इंजीनियर्स जॉन्स बर्टन और विलियम बर्टन को हड़प्पा में मौजूद मजबूत ईंटों का पता चला। ऐसी मजबूत ईंटों के बारे में पता चलते ही अलेक्जेंडर कनिंघम नामक एक अंग्रेज अधिकारी को सिंधु घाटी सभ्यता और इसके विस्तार के बारे में जानकारी एकत्र करने की इच्छा जागी और उन्होंने हड़प्पा का मानचित्र तैयार करना शुरू किया। मानचित्र बनाते समय उन्होंने पाया कि सिंधु नदी के किनारे बसी सिंधु घाटी सभ्यता कोई छोटी सभ्यता नहीं है। यह उत्तर में कश्मीर के मांडा, पश्चिम में पाकिस्तान के सूत का गंडोर, पूर्व में दिल्ली के आलमगीरपुर, दक्षिण के महाराष्ट्र में दायमाबाग तक फैली है। कुल मिलाकर कह सकते हैं कि इसका क्षेत्रफल 13 लाख स्क्वायर में फैला हुआ था। मानचित्र तैयार करते करते अलेक्जेंडर कनिंघम के मन में हड़प्पा की खुदवाई करवाने का विचार आया और इसके लिए उन्होंने अन्य अधिकारियों से बात की। 1861 में भारतीय पुरातन विभाग की स्थापना की और फिर 1921 में इसी पुरातन विभाग के प्रमुख सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में पहली बार हड़प्पा का आधिकारिक तौर पर उत्खनन कार्य शुरू हुआ। जॉन मार्शल ने हड़प्पा में उत्खनन का कार्य भारतीय शोधकर्ता दयाराम साहनी को सौंपा और सन 1922 में राखल दास बनर्जी को सिंध प्रांत के मोहनजोदारो में उत्खनन का कार्य सौंपा। खुदाई के दौरान पता चला कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो इस सभ्यता के दो मुख्य क्षेत्र हैं। हड़प्पा पाकिस्तान, जो कभी भारत का हिस्सा था, के पंजाब प्रांत में रावी नदी के किनारे स्थित है और मोहनजोदारो पाकिस्तान के लरखाना प्रांत में है। पंजाब दो प्रांतों में बटा हुआ था, एक पूर्वी पंजाब, एक पश्चिमी पंजाब। पश्चिमी पंजाब आज के पाकिस्तान में है। इस तरह सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में पाए जाते हैं, जिनमें सबसे अधिक 1000 स्थल भारत में मिले हैं, 500 पाकिस्तान में और 2 अफगानिस्तान में। और इस तरह सभ्यता के चिन्ह बुलिस्तान, सिंध, पंजाब, हरियाणा, गुजरात, राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में मिलते हैं। सिंधु सभ्यता का पहला साक्ष्य हड़प्पा में मिला, इसीलिए हम कह सकते हैं कि अगर हड़प्पा में इसकी शुरुआती खुदाई नहीं होती तो सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमें पता नहीं चलता।
और आगे इतिहास के अध्ययन से हमें पता चलता है कि वानर मानव से मानव धीरे धीरे प्रगति के एक नए चरण, सभ्यता के चरण में प्रवेश करने में समर्थ हो गया, जहां नगरों का उदय हुआ। ऐसा नगर जहां हड़प्पा और मोहनजोदारो दोनों नगरों के अपने अपने दुर्ग थे। चारों तरफ से हड़प्पा और मोहनजोदारो दुर्ग से घिरे सुरक्षा की दृष्टि से इतने मजबूत थे कि यहाँ पर विदेशी आक्रमण का कोई संकेत नहीं मिलता है, जिसकी वजह से यहाँ का शासक वर्ग अपने अपने परिवार के साथ चैन से रहते थे। हालांकि कुछ पुरातत्वविदों की राय में हड़प्पा सभ्यता में कोई शासक वर्ग नहीं था तथा समाज के हर व्यक्ति को समान दर्जा प्राप्त था, जबकि कुछ पुरातत्वविदों की राय में हड़प्पा सभ्यता में कई शासक वर्ग मौजूद थे जो विभिन्न हड़प्पाई शहरों में शासन करते थे। ऐसा माना जाता है कि यहाँ की शासन व्यवस्था काफी सुदृढ़ और समृद्ध थी। प्रत्येक नगर में दुर्ग के बाहर उससे निम्न स्तर का शहर था, जहाँ की सड़कें चौड़ी हुआ करती थी, जहाँ ईंटों से बनी बड़ी बड़ी इमारतें थी। सभी सामान्य लोग पक्की ईंटों से बने मकान में रहते थे। सभी नगरों के छोटे या बड़े मकान में प्रांगण और स्नानागार थे। हड़प्पा मोहनजोदारो के समय जल निकासी प्रणाली अद्भुत थी। घरों का पानी बहकर सड़कों पर ना जाए, इसके लिए अंडरग्राउंड नालियां थी। हर घरों में अपने अपने कुएं थे। पानी के लिए किसी को भी घर से बाहर नहीं निकलना पड़ता था। नगर अनेक खंडों में विभक्त थे, जहां सभी के लिए विशाल स्नानागार बना हुआ था, जिसके दोनों सिरों पर तल तक सीढ़ियां बनी हुई थी। स्त्री पुरुष और बच्चे स्नान कर कपड़े बदल सके, इसके लिए स्नानागार के पास ही कमरों की व्यवस्था थी। स्नानागार का फर्श भी पक्की ईंटों का बना हुआ था। पास में ही एक बड़ा सा कुआं भी था, इससे पानी निकालकर हौज में डाला जाता था। इतने सुव्यवस्थित ढंग से बसे इस नगर को देखकर यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि सिंधु घाटी सभ्यता वहां के कुशल, प्रतापी और प्रतिष्ठित शासक वर्ग द्वारा बसाया गया सुव्यवस्थित बेहतरीन नगरों का निर्माण था, जो सिंधु घाटी सभ्यता से पहले न देखा गया न अब तक देखा गया है। यह वर्तमान समय के नगरों से भी अत्यधिक आधुनिक था। खुदाई में श्रमिक आवास, पुरोहित आवास, अग्निकुंड, सूती कपड़ा, अन्नगार, सभागार, कांस्य और टेराकोटा की मूर्तियां, मोहरे, कुम्हार के चाक, बैलों से जुते हुए खेत के साक्ष्य यह दर्शाते हैं कि यहाँ श्रमिक और व्यापारी वर्ग निवास करते होंगे, क्योंकि साक्ष्य से पता चलता है कि यहाँ के लोग पत्थर, धातुओं, सीप और शंख का व्यापार करते थे। उस समय धातु मुद्रा का प्रयोग नहीं होता था, इसलिए एक वस्तु देकर दूसरी वस्तु व्यापार के रूप में खरीदते और बेचते थे। सिंधु घाटी सभ्यता नदी के किनारे बसी थी, इसीलिए व्यापार के लिए वहां के लोगों को यातायात के एक ऐसे साधन की आवश्यकता थी जो पानी में तैर सके और उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान तक व्यापार या अन्य काम के लिए ले जा सके। अपने विवेक से उन्होंने लकड़ी का इस्तेमाल कर नौका बनाने की विधि जान ली थी और धीरे धीरे यह नाव बनाने में निपुण हो गए थे और फिर इन्हीं नावों का इस्तेमाल कर वह उत्तरी अफगानिस्तान तक पहुंच गए थे और इस तरह वह वहां अपनी व्यापारिक बस्तियां स्थापित करने में भी सफल हो गए थे।
सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा पाठ में विश्वास रखते थे। साक्ष्य में मिली पशुपति शिव और मातृ देवी की मूर्ति इस बात का प्रमाण है, लेकिन हड़प्पाई स्थलों पर किसी मंदिर के प्रमाण नहीं मिलते हैं। खुदाई में मिले कब्रिस्तान से यह पता चलता है कि हड़प्पा और मोहनजोदारो एक ही सभ्यता के क्षेत्र में होने के बावजूद हड़प्पा के लोग जहां अपने पूर्वजों को दफना देते थे, वहीं मोहनजोदारो के लोग अपने पूर्वजों को जला देते थे। इस काल में एक और बात सामने आई, पूर्वजों के अवशेष के साथ उनके पशुओं के अवशेष भी मिले हैं। इसके साथ ही हाथी की खोपड़ी और एक सींग वाला जानवर के अवशेष भी पाए गए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में एक सींग वाला जानवर कोई मामूली जानवर नहीं था। इस जानवर के चित्र वहां के मोहरों में देखने को मिलता है। इससे मालूम होता है कि एक सींग वाला जानवर उस समय का विशेष जानवर था। इस तरह खुदाई में मिले अवशेषों से हमें सिंधु घाटी सभ्यता के उत्थान और अस्तित्व के बारे में पता चलता है। लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता का पतन 1750 में क्यों और कैसे हुआ, यह मालूम नहीं। कहते हैं उत्पत्ति है तो अंत है। सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का जिम्मेदार किसी ने प्राकृतिक आपदा बताया तो किसी ने आर्यों का आगमन। दोनों शहरों के अपने अपने दुर्ग थे जो सुरक्षा की दृष्टि से बनाए गए थे ताकि बाहरी आक्रमण को रोका जा सके। इसके अलावा यहाँ के अवशेषों से यह भी पता चला कि एक बड़े से दरवाजे से शहर का रास्ता खुलता था। लेकिन इसके बावजूद भी मोहनजोदड़ो में बाहरी आक्रमण हुए, क्योंकि मोहनजोदड़ो में मिले लाशों का ढेर इस बात की ओर इशारा करता है, और वह भी ऐसी लाशें जिनके हाथ कहीं, सिर कहीं और पैर कहीं हैं, यानी कि पूरा शरीर एक साथ नहीं है। कई जगह ऐसे कंकाल भी मिले जो आपस में एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए हैं, जिसे देखकर ऐसा लगता है कि यहाँ कोई दर्दनाक घटना जरूर हुई होगी। इसीलिए इस शहर को मृतकों का टीला या मोहनजोदड़ो के नाम से जाना जाता है। मोहनजोदड़ो के लोग इतने शांतिप्रिय थे कि वहां पर किसी भी प्रकार के हथियार का इस्तेमाल होने का कोई भी प्रमाण नहीं मिला है। तो फिर ऐसे में इस सभ्यता के लोगों पर आक्रमण किसने किया होगा, आज भी यह रहस्य बना हुआ है। वहीं दूसरी तरफ इस सभ्यता के पतन का कारण बाढ़ और भूकंप बताया जाता है। अगर बाढ़ को इसका कारण माने तो यहाँ के लोगों ने बाढ़ से बचने के उपाय पहले ही ढूंढ लिए थे। आज थोड़ी सी बारिश से ही देश का ज्यादातर हिस्सा डूब जाता है, लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों की इंजीनियरिंग इतनी सॉलिड थी कि सिंधु नदी का पानी अगर उफान पर हो या बाढ़ की शंका उत्पन्न हो तो बाढ़ से बचने के लिए उन्होंने शहर के बाहर एक बांध का निर्माण कर लिया था ताकि बाढ़ को रोका जा सके। बाढ़ के पानी का इस्तेमाल भी हो सके, इसके लिए उन्होंने शहर के चारों ओर छोटे छोटे टैंक बना दिए थे ताकि बाढ़ के पानी को इकट्ठा किया जा सके।
ऐसे में इस सभ्यता का अंत बाढ़ के कारण तो बिल्कुल नहीं हो सकता, और अगर भूकंप को इसके पतन का कारण माना जाए तो यहाँ के लोगों को थोड़ा परेशानियों का सामना जरूर करना पड़ा था, लेकिन सभ्यता का अंत फिर भी नहीं हुआ था। कुछ इतिहासकारों ने तो यह भी कह दिया कि यहाँ एटम बम गिराया गया होगा, लेकिन अगर यहाँ पर परमाणु बम छोड़ा जाता तो आज जो हमें मोहनजोदड़ो के खंडहर देखने को मिलते हैं वह खंडहर भी मौजूद नहीं होते। चलिए अब उस फैक्ट को भी जान लेते हैं जिसका जवाब हम सभी जानना चाहते हैं कि आखिर सिंधु घाटी सभ्यता नष्ट कैसे हुई। इस सभ्यता के समय एक दौर ऐसा भी आया जब उत्तर पश्चिम हिमालय में बरसात कम होने लगी, जिसकी वजह से सिंधु घाटी सभ्यता के आसपास की नदियां सूखने लगी और क्षेत्र में सूखे की समस्या उत्पन्न हो गई। और यह सूखा 1-2 वर्ष नहीं बल्कि पूरे 900 वर्ष तक रहा, जिसके कारण यहाँ के लोग सिंधु घाटी को छोड़ने पर मजबूर हो गए और कहीं और जाकर बस गए। बहरहाल सिंधु घाटी सभ्यता की जमीन के नीचे से और क्या क्या रहस्य निकलेंगे यह तो वक्त ही बताएगा। हमारे देश का जो इतिहास है उसकी तह तक जाना थोड़ा मुश्किल इसलिए हो जाता है क्योंकि तब न भाषा थी न लिपि थी, और अगर हम जानने की कोशिश भी करते हैं तो चिन्हों, पुरातात्विक साक्ष्यों, लोकगीतों, लोक कथाओं या फिर लिपि के माध्यम से अपने देश का इतिहास जान पाते हैं। तो चलिए आज हम इन्हीं लोकगीतों, लोक कथाओं के माध्यम से अपने देश के सदियों के इतिहास की बातें करते हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट कि Rakhi Khosla History Channel को जरूर सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो। अगर आपने कर रखा है तो दिल से धन्यवाद। अब तक आपने जाना कि सिंधु घाटी सभ्यता जो कि भारत की प्रथम प्राचीन सभ्यता है, जिसके बारे में एक पक्ष यह कहता है कि यहाँ की लिपि अभी तक नहीं पढ़ी जा सकी है, तो वहीं दूसरा पक्ष यह कहता है कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि गोंडी लिपि है जिसे पढ़ा जा चुका है। तो उसी गोंडी लिपि के आधार पर गोंडी समुदाय के लोगों के लोकगीतों, लोक कथाओं से हमें यह पता चलता है कि जिस गोंडवाना लैंड की खोज एडवर्ड सुएस ने की, उस गोंडवाना लैंड का नाम पहले सिंगार द्वीप या गंडो द्वीप था। सिंगार का अगर हम संधि विच्छेद करें तो सिंह प्लस are plus द्वीप होता है, जिसका अर्थ गोंडी भाषा में सिंह का अर्थ 5 होता है, आर का अर्थ पानी और द्वीप मतलब खंड, यानी कि 5 खंडों की धरती जो पानी से घिरी हुई थी। इसी तरह गंडो द्वीप का संधि विच्छेद करें तो गंडो का मतलब 5 होता है। यहाँ गढ़कोट का अलग अलग 33 गढ़कोट समूह था और प्राकृतिक गोत्रवादी त्रिशूल मार्ग साधक शैव संस्कृति सत्य मार्ग पर गढ़कोट के रक्षक बने हुए थे। उस समय सिंधु सभ्यता 33 गढ़कोट समूहों के गंडा जीव के नाम से जाना जाता था, जिसका पता हमें शैव संस्कृति शैव शिलालेख से चलता है। और शैव सभ्यता का इतिहास सिंधु घाटी सभ्यता से भी अति प्राचीन है।
आइए फटाफट जान लेते हैं कि शैव सभ्यता, संस्कृति या शैव धर्म क्या है। वह धर्म जो भगवान शिव द्वारा संपादित है और भगवान शिव के 28 अवतारों में शंभु से एक से लेकर कई स्वरूप है। भगवान शिव का अस्तित्व सबसे पहले प्राचीनतम प्रमाण के रूप में मोहनजोदड़ो में मिला। मोहनजोदड़ो में खुदाई के दौरान पशुपति शिव की मोहर पाई गई। वहीं उसके बाद के काल ऋग्वेद में शिव का स्वरूप रौद्र एवं केशज रूप में बताया गया है। केशज मतलब चिकित्सक होता है, तो वहीं यजुर्वेद में शिव शंकर और अर्थवेद में महादेव के नाम से पुकारा गया है। अगर ग्रंथों की बात की जाए तो ब्राह्मण ग्रंथ में सहस्त्राक्ष और भगवत गीता में भगवान विष्णु ने शंकर को विश्व की आत्मा कहा है और गुप्त काल में इनके स्वरूप को एकाकार स्वरूप कहा गया है, जिसे हरिहर नाम दिया गया। इस तरह देखा जाए तो इतिहास में इनके 28 स्वरूप देखने को मिलते हैं। तो प्रारंभिक शैव धर्म से लेकर सभ्यता के विकास क्रम में सिंधु घाटी सभ्यता विकसित सभ्यता थी, जिसे पाषाणकालीन, कांस्यकालीन, ताम्रकालीन, लौह सभ्यता के नाम से जाना जाता है, या यूँ कहें कि प्राग ऐतिहासिक के रूप में जाना जाता है। और हमारे लिए सबसे बड़ी विडंबना यही है कि भारत के इतिहास के पाठ्यक्रम में हमारे देश का इतिहास यहीं से पढ़ाया जाता है। हजारों वर्षों पूर्व जब वैज्ञानिकों ने अपने शोध के दौरान पहली बार पृथ्वी पर अटलांटिक महासागर के अफ्रीकी और अमेरिकी किनारों पर दोनों जगह की मिट्टी, वनस्पतियों, जीव जंतुओं, पशु पक्षियों को एक जैसा पाया तो वह सोच में पड़ गए। और इसके कई वर्षों बाद वैज्ञानिकों की टीम ने पाया कि यहाँ के जो पांचों महाद्वीप हैं वो किसी समय एक दूसरे से सटे हुए थे। इस शोध के कई वर्षों बाद ऑस्ट्रेलिया के भूगर्भ शास्त्री एडवर्ड सुएस ने अपने शोध में यह पाया कि मध्य भारत के विशाल क्षेत्र में भी सेम वैसे ही मिलते जुलते जीव जंतु, पशु पक्षी, मिट्टी, पेड़ पौधे हैं जैसे अफ्रीका और अमेरिका के हैं। लेकिन उन्हें मध्य भारत में ऐसे लोग दिखे जो अपने समुदाय को गोंडवाना कहकर पुकारते थे, जिनकी भाषा गोंडी थी और वह उस लैंड को सिंगार द्वीप या गंडो द्वीप कहते थे। इनके इतिहास से हमें यह भी पता चलता है कि करोड़ों वर्ष पहले पृथ्वी पर प्राकृतिक हलचल के कारण सब नष्ट हो गया था। पृथ्वी पूरी तरह से जलमग्न हो गई थी। तब पृथ्वी के एक सिरे पर सिर्फ एक ही पति पत्नी, एक कछुआ और एक कौवा ही जीवित थे। जब दंपत्ति को उनकी संतान एक लड़का और एक लड़की हुई तो उन्होंने उनको इस जगह को छोड़ने के लिए कहा, क्योंकि आसपास पानी के अलावा कुछ भी नहीं था। माता पिता के कहने पर लड़के ने कछुए को अपना सवारी बनाया और लड़की ने कौवे को। इसीलिए आदिवासी लोग प्रकृति की पूजा करते हैं। उनके इतिहास में यह भी पता चलता है कि उस समय बहुत सारे गोंडवाना घराने भी थे और इन्हीं प्रमाणों के आधार पर जब वैज्ञानिकों ने सच का पता लगाया तो पता चला कि इन पांचों महाद्वीप का एक गोंडवाना लैंड था। फिर वैज्ञानिकों ने बाद में इस जगह को गोंडवाना लैंड नाम दे दिया। उन्हें सबसे पहले मानव सभ्यता यही मिली। ऐसा कहा जाता है कि इस पांच खंड का जो राजा था उसका नाम था शंभुशेख।
शंभू शेख के 2000 वर्ष के कार्यकाल के इतिहास को अगर हम देखें तो हमें यह पता चलता है कि शंभू शेख की 28 नियमावली है, जिनमें सबसे प्रचलित जोड़ी शंभू गौरा की है। शंभू शेख के साम्राज्य में सुख, शांति, सुदृढ़ शासन व्यवस्था बनी हुई थी, लेकिन 2000 वर्ष के बाद बाहरी लोगों का आगमन हुआ और भारत में प्रथम विदेशी आगमन आर्यों का हुआ, जिसने भारत में आकर अपनी एक नई सभ्यता विकसित की, जिसे हम आर्य सभ्यता या वैदिक सभ्यता कहते हैं। भारत में आर्यों के आगमन को लेकर एक बहुत बड़ा सवाल है। आर्य कौन थे? आर्य कहाँ से आए थे? आर्य विदेशी थे या भारतीय? विदेशी होते तो उनकी भाषा संस्कृत नहीं होती, और अगर भाषा संस्कृत थी तो हम कह सकते हैं कि आर्य भारतीय थे, और अगर आर्य भारतीय थे तो सिंधु घाटी सभ्यता के बाद उनका भारत में आगमन क्यों हुआ? इन सवालों के जवाब जानने के लिए click play now origin the series of Indian history. तो दोस्तों, इसका जवाब है कि आर्य लुरेशिया लैंड से यानी कि मध्य एशिया से भारत आए। प्राकृतिक आपदाओं विपदाओं के कारण आर्यों को अपनी जमीन छोड़नी पड़ी और वह पर्वत, नदियों, पहाड़ों को पार करते हुए गोंडवाना लैंड यानी कि भारत तक पहुंचे। तब भारत में सिंधु घाटी सभ्यता थी। गोंडवाना का राजा जहां शंभू शेख था, वहीं लुरेशिया का राजा इंद्र था। आर्यों ने जब भारत की सभ्यता, संस्कृति और उपजाऊ जमीन को देखा, तब उन्होंने यहाँ पर अपनी सत्ता स्थापित करने का मन बनाया। उन्होंने सबसे पहले भारत की सभ्यता संस्कृति को एकदम गहराई से समझा और यहाँ रहने वाले मूल निवासियों को मारकर और बचे कुचे जो लोग थे उनके बीच धर्म का ऐसा प्रचार प्रसार किया जिसमें कहा गया कि भूत, भविष्य और वर्तमान इन सब के ऊपर सदैव ही विराजमान महादेव ने मानव सभ्यता के निर्माण के लिए ब्रह्मा जी को जो ज्ञान दिया वह वेद ज्ञान था, और ब्रह्मा जी ने अपने चारों मुख से जो ज्ञान सृष्टि को दिया वह पृथ्वी पर आज तक कायम है। आर्यों के आगमन से जिस धर्म का पालन हो रहा है वह वैदिक धर्म था। वैदिक धर्म मतलब वेदों पर आधारित धर्म का पालन करना। आर्यों की सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। आर्य चरवाहे चलाने वाले घुमंतु जाति के लोग थे, लेकिन एक कुशल योद्धा बुद्धिमान होने के नाते उनका पूरे भारत पर राज हो गया और द्रविड़ों की संख्या कम हो गई और आज भारत में आर्यों की संख्या 72% के आसपास है। लेकिन इनके द्वारा स्थापित वैदिक सभ्यता वक्त के साथ साथ धीरे धीरे लुप्त हो गई। आर्यों का मतलब होता है श्रेष्ठ। आर्य देखने में लंबे चौड़े, सभ्य, पढ़े लिखे घुमंतु लोग थे, लेकिन इनका मूल निवास स्थान क्या था? आर्यों की उत्पत्ति कैसे हुई? आर्यों का इतिहास क्या है? इस बारे में कोई पुख्ता जानकारी नहीं है, लेकिन समय समय पर इतिहासकारों, हिंदुत्ववादियों, वैज्ञानिकों का आर्यों को लेकर अपना अपना मत, सिद्धांत और अवधारणाएं जरूर है। भारत में पुरातात्विक स्रोतों के आधार पर ऐसा कहा जाता है कि आर्य भारतवंशी थे। उनका संबंध देवताओं, राजा महाराजाओं व ऋषियों से था।
उनके पास वेद थे, रथ थे, स्वयं की भाषा व लिपि थी। वेद देवों की भाषा संस्कृत में लिखा हुआ है और आर्यों को संस्कृत का ज्ञान था, वे संस्कृत बोलते थे। हिंदुओं के पवित्र ग्रंथ वेद में आर्यों को मूल रूप से वेद का निर्माता कहा गया है। वेद के प्रथम भाग ऋग्वेद के 7वें मंडल में आर्यों के बारे में कहा गया है कि आर्य रामायण काल से पृथ्वी पर थे और भगवान राम के समय एक ऐसा युद्ध लड़ा गया जो आर्यों और अनार्यों के बीच हुआ और ऐसा कहा जाता है कि यह भारत का प्रथम शक्तिशाली युद्ध था जिसे दसराज युद्ध कहा गया। दसराज युद्ध का मतलब है 10 राजाओं का युद्ध, जिसमें एक और कबीला और उनका मित्र पक्ष समुदाय था जिनके सलाहकार ऋषि विश्वामित्र थे। दूसरी ओर भारत नामक समुदाय था जिनका नेतृत्व ऋषि नामक कबीले के राजा सुदास कर रहे थे और जिनके प्रेरक ऋषि वशिष्ठ थे। उस समय त्रिस्यु भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमोत्तर में बसने वाले आर्य समुदाय के भारतीयों की एक उपशाखा थी। इस युद्ध में सुदास के भारतीयों की विजय हुई और उत्तर भारतीय उपमहाद्वीप के आर्य लोगों पर उनका अधिकार बन गया और इस तरह आर्यों का भारत में राज हो गया और आगे चलकर पूरे देश का नाम ही भारत पड़ गया। वहीं मैक्स मुलर कहते हैं कि आर्य मध्य एशिया में कैप्सिकन सागर के आसपास के क्षेत्र से आए थे, जबकि कुछ इतिहासकारों का कहना है कि मध्य एशिया अति प्राचीन काल रामायण काल से भारतवर्ष का ही हिस्सा रहा है। कैसे, आइए यह भी जान लेते हैं। इतिहासकारों का कहना है कि मध्य एशिया में मदिया यानी मद्र राज्य उस समय का एक शक्तिशाली जनपद था जहां के लोग आर्य थे। महाराजा पांडु की छोटी पत्नी और नकुल सहदेव की माता माद्री मद्र राज्य की ही राजकुमारी थी। उनके मामा शल्य मध्य एशिया के देश साल्व के ही राजा थे। ये तो रही रामायण काल के समय की बात, लेकिन महाभारत काल की बात की जाए तो महाभारत काल के समय मद्र राज्य के एक राजा अश्वपति के बारे में भी जानकारी मिलती है, जिनकी पुत्री सावित्री का विवाह मध्य एशिया के साल्व नरेश के पुत्र सत्यवान से हुआ। तरह देखा जाए तो रामायण काल से लेकर आर्यों के प्रथम राजा, संसार के प्रथम योगी पुरुष महर्षि मनु और भारत काल के राजा युधिष्ठिर तक अनेक राजाओं ने भारत में शासन किया। उस समय आर्य के अलावा और अन्य कोई जाति श्रेष्ठ नहीं थी। संपूर्ण पृथ्वी पर भारत का राज था और भारत में आर्य थे। आर्य दुनिया के विभिन्न कोनों, जिनमें भारत के उत्तर में हिमालय, दक्षिण में विंध्याचल पर्वत, पश्चिम में अटक नदी, पूर्व में दृश्य नदी तक फैले थे। वहीं पड़ोसी देश की बात की जाए तो पड़ोसी देश में श्रीलंका, नेपाल, तिब्बत, चीन, बर्मा, अफगानिस्तान, ईरान, मध्य एशिया तक फैले हुए थे। लेकिन महाभारत युद्ध के बाद यह देश अनेक भागों में बट गया। भारत में अनेक जातियां विकसित हो गई और आर्यों की सीमाएं काफी कम हो गई, या यूं कहें कि आर्यव्रत पूरी तरह से समाप्त हो गया। लेकिन 1500 ईस्वी पूर्व में आर्य एक बार फिर से मध्य एशिया से अफगानिस्तान, पाकिस्तान होते हुए भारत के पंजाब प्रांत में कांस्य युग के समय आए और जब वह भारत आए तो उन्होंने वैदिक सभ्यता की शुरुआत की।
कांस्य युग के समय सिंधु घाटी सभ्यता भी थी, लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के पतन और वैदिक काल के इतिहास के बीच लगभग 250 साल का अंतर है। इस अंतराल के बीच के समय को संक्रमण काल कहा गया है, जिसमें सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक सभ्यता दोनों के लोग देखने को मिलते हैं। वहीं कुछ इतिहासकारों का कहना है कि आर्य तिब्बत से आए थे, अन्य सोचते हैं कि वे रूसी स्टेप्स से उत्पन्न हुए। बाल गंगाधर तिलक का मत है कि आर्य आर्कटिक क्षेत्र से आए। बहरहाल आर्यों के आगमन को लेकर इतिहासकारों ने तो बहुत कुछ कहा, लेकिन विज्ञान अब तक चुप था। मगर हाल ही में विज्ञान ने खुदाई के दौरान हरियाणा के हिसार में स्थित राखीगढ़ी में सिंधु घाटी सभ्यता युग के मिले दो मानव कंकालों को देखकर क्या कहा, जानने के लिए सुनते रहिए origin the series of Indian history. वैदिक सभ्यता को विकसित करने वाले आर्यों के मूल निवास की खोज पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर पिछले कई सालों से की जा रही है। जिस तरह से जो साक्ष्य मिले, वहां के पुरातात्विक विदों, इतिहासकारों ने आर्यों के मूल निवास के बारे में अपना अपना मत, राय, अवधारणा बनाई, सिद्धांत प्रस्तुत किए। लेकिन जब विज्ञान ने हरियाणा के हिसार में स्थित राखीगढ़ी में सिंधु घाटी सभ्यता युग के मिले दो मानव कंकालों को देखकर क्या कहा, आइए ये भी जानते हैं। विश्व विरासत कोष की मई 2012 की रिपोर्ट में खतरे में एशिया के विरासत स्थल में 10 स्थानों को चिन्हित किया गया। रिपोर्ट में बताया गया कि तेज आर्थिक विकास के कारण विश्व के 10 स्थान, जिनमें भारत के हरियाणा में स्थित राखीगढ़ी भी है, अपूर्णीय क्षति एवं विनाश के केंद्र कगार पर है। तब 1963 में भारतीय पुरातत्व विभाग ने विश्व विरासत कोष की रिपोर्ट के अनुसार बताए गए स्थल राखीगढ़ी में खुदाई का कार्य शुरू किया, जहां से एक पुराने शहर का पता लगा। लेकिन व्यापक स्तर पर खुदाई का कार्य 1997 से लेकर 1999 के दौरान अमरेंद्र नाथ द्वारा शुरू हुआ। खुदाई के दौरान राखीगढ़ी में प्राक हड़प्पा एवं परिपक्व हड़प्पा युग, इन दोनों कालों के प्रमाण मिले हैं। मतलब कि हड़प्पा अपने आरंभिक समय से लेकर जब तक पूरी तरह विकसित नहीं हो गया तब से और तकरीबन 5000 साल पुरानी कई वस्तुएं बरामद की गई, जिनमें राखीगढ़ी में लोगों के आने जाने के लिए बने हुए मार्ग, जल निकासी की प्रणालियां, बारिश का पानी एकत्र करने का विशाल स्थान, कांस्य सहित कई धातुओं की वस्तुएं, एक लघु मुद्रा प्राप्त हुई जिस पर मातृ देवी का चित्र अंकित था। इसके अलावा महत्वपूर्ण स्मारक जिनमें दुर्ग, प्राचीर, अन्नगार, स्तंभ युक्त मंडप जिनके पार्श्व में कोठरियां भी बनी हुई हैं, ऊंचे चबूतरे पर बनाई गई अग्नि वेदिकाएं आदि छोटे बड़े कई साक्ष्य मिले। इन साक्ष्यों के आधार पर यह पाया गया कि राखीगढ़ी सिंधु घाटी सभ्यता के भारतीय क्षेत्रों धौलावीरा के बाद दूसरा सबसे विशालतम ऐतिहासिक नगर है। राखीगढ़ी में 9 टीले हैं। हरियाणा का जो पुरातत्व विभाग है, उन्होंने जितने भी अब तक शोध किए, उन शोधों के आधार पर यह कहा जा सकता है राखीगढ़ी की बसावट का कुल क्षेत्र 7 किलोमीटर में फैला होने की संभावना है। पुरातन शहर राखीगढ़ी की आबादी 10 से 50 लाख के बीच हो सकती है, यानी कि अभी भी कोई पुख्ता जानकारी नहीं है। 2014 में यह भी कहा जाने लगा कि यह मोहनजोदड़ो से भी बड़ा शहर है। 2015 में खुदाई में कब्रिस्तान भी पाए गए हैं और हाल ही में टीला 7 से एक कब्रिस्तान में 2 मानव कंकाल मिले। कंकाल को देखकर विशेषज्ञों ने राय बनाया कि इसकी वैज्ञानिक दृष्टि से जांच होनी चाहिए।
वैज्ञानिक दृष्टिकोण से पता लगाने के लिए कंकाल का DNA test किया गया ताकि पता चल सके कि आर्य किस नस्ल के थे। DNA test की रिपोर्ट से पता चला कि कंकाल में R1A1 नामक जेनेटिक तत्व नहीं है, जबकि हम सभी उत्तर भारतीयों में R1A1 पाया जाता है। साइंस की रिपोर्ट के आधार पर पता चला कि आर्य उत्तर भारत के लोगों से बहुत कम और दक्षिण भारत के लोगों की जनजातियों से ज्यादा मिलते जुलते हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोग आर्यन के मुकाबले द्रविड़ के ज्यादा करीब थे। इससे पता चलता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग हिंदू सभ्यता की शुरुआत करने वाले आर्य लोगों से अलग थे। वैदिक सभ्यता में वेद का ज्ञान जब तक हुआ तब तक सिंधु घाटी सभ्यता के नगर नष्ट हो चुके थे। यानी कि देवी देवताओं ऋषि मुनियों का जो काल था, ऋषि मुनियों ने अपने ज्ञान से जो ईश्वरीय ज्ञान प्राप्त किया, ग्रह नक्षत्रों का पता लगाया, वह सिंधु घाटी सभ्यता के बाद का समय था। भारत में आर्य और द्रविड़ जैसे मुद्दे पर यदि चर्चा की जाए तो नए नए तथ्य हमारे सामने आते रहेंगे। लेकिन कई इतिहासकारों का कहना है इस मुद्दे को लेकर कि अगर कोई सबसे ज्यादा दुखी है तो वह जंगलों व पहाड़ों पर रहने वाले आदिवासी वनवासी हैं। आज आदिवासियों की कुल जनसंख्या 18 करोड़ के लगभग है और हमारे देश की भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी हैं। यह हमारे लिए बड़े गर्व की बात है। और अगर हम आदिवासियों के इतिहास की बात करें तो हमें ऐतिहासिक स्रोतों के अनुसार पता चलता है कि आदिवासी भारत के मूल निवासी हैं जो लाखों सालों से यहाँ रह रहे हैं। और भारत में गोंडवाना एक शब्द है जो गोंडवाना लैंड, जहाँ से भारत देश को 25 करोड़ साल से भी पहले का इतिहास प्राप्त होता है। भारत के प्रमुख आदिवासी समुदायों में आंध, गोंड, खरवाल, मुंडा, खड़िया, बोड़ी, कोल, भील, कोली, संथाल, असुर, मीना आदि बहुत सी जनजाति है। लेकिन यह जो गोंड समुदाय है जिसके बारे में ऐसा कहा जाता है कि यह द्रविड़ परिवार की एक जनजाति है जो संभवतः 5वीं 6ठी शताब्दी में दक्षिण से गोदावरी के तट को पकड़कर मध्य भारत के पहाड़ों तक फैल गई। और कहा जाता है कि आज भी मोदियाल गोंड जैसे समूह भारत में हैं। तो फिर यह द्रविड़ कौन है? क्या द्रविड़ आदिवासी थे? आज के इस वीडियो में हम द्रविड़ के इतिहास को जानेंगे, क्योंकि इतिहास हमें यह भी बताता है कि आर्य सभ्यता से पहले भी भारत में लोग निवास कर रहे थे जिनकी भाषा संस्कृत नहीं थी। तो फिर वह लोग कौन थे? किस जाति प्रजाति के थे? क्या वे लोग द्रविड़ थे? सिंधु घाटी सभ्यता को द्रविड़ सभ्यता क्यों कहा जाता है? भारत के इतिहास को बेहतर तरीके से जानने के लिए द्रविड़ के इतिहास को जानना भी बेहद जरूरी है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाले हर सीरीज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अतीत की घटनाओं या इतिहास पर यकीन करना है तो एविडेंस होना भी बहुत जरूरी है, तभी प्रमाणों के आधार पर कही गई बातों को हम ठोस आधार मान सकते हैं। इन्हीं प्रमाणों के आधार पर देखेंगे तो पाएंगे कि भारत में आर्य सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यता से पहले पूरा पाषाण काल में मानव जाति नदियों के आसपास जंगलों में व गुफाओं में रहा करते थे।
इसके पुरातात्विक साक्ष्य भी हमें गुफाओं से ही मिले हैं, जिससे हमें पता चलता है कि उस समय के लोग जंगलों में रहकर जंगली जानवर का शिकार करते थे। मांस, कंदमूल इन सब का भोजन था जिसे वह बिना पकाया खाया करते थे। पेड़ की छाल और जानवरों की खाल से तन को ढकते थे। गुफाओं में बने चित्र इस बात का सबूत भी हैं। चित्र हमें दर्शाते हैं कि पूरा पाषाण काल में लोग चित्रकारी भी करते थे। उसके बाद मध्य पाषाण काल से उत्तर पाषाण काल और उत्तर पाषाण काल से ताम्र पाषाण काल तक आते आते मनुष्य दिमागी रूप से इतना विकसित हो गया कि जहां उसने मध्य पाषाण काल में आग पहिए का आविष्कार किया, अपने औजारों में धातुओं का इस्तेमाल करने लगा, कृषि पशुपालन सीख कर खाना बदोश जीवन से स्थायी जीवन में रहने लगा, तो वहीं ताम्र पाषाण काल तक आते आते वह विविध कलाओं परंपराओं में पारंगत होने लगा। उसने चित्रकला, वादन कला, गायन कला, वस्त्र, आभूषण, पक्की ईंटों का निर्माण भी कर लिया था। इसके प्रमाण हमें सिंधु घाटी सभ्यता में देखने को मिलते हैं। लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में ऐसा कहा जाता है कि आज तक इस सभ्यता के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता कि यह सभ्यता किसने बसाई थी, इस सभ्यता के लोग कौन थे। ऐसा कहा जाता है कि यहाँ से मिली भावचित्रात्मक लिपि को पढ़ लिया जाए तो सच पूरे लोगों के सामने हो। लेकिन वहीं दूसरी तरफ कुछ इतिहासकार ऐसे भी हैं जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के बारे में प्रमाणों के आधार पर कहते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग द्रविड़ थे। तो आइए ऐसे ही एक इतिहासकार खोजकर्ता मोतीराम कंगाली जी के अनुसार जानते हैं कि क्या है द्रविड़ का इतिहास। इतिहासकार मोतीराम कंगाली ने दावा किया कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि जो सैंधवी लिपि है उसको गोंडी लिपि की भाषा से पढ़ा जा सकता है। गोंडी सामान्यतः देवनागरी लिपि अथवा तेलुगु लिपि में लिखी जाती है और इतिहासकार मोतीराम कंगाली ने गोंडी भाषा से बताया कि सैंधवी लिपि एक ऐसी लिपि है जिसे राइट से लेफ्ट पढ़ा जाता है, लेकिन यह लिपि बहुत कम प्रयुक्त होती है। उन्होंने अपने इस दावे को खुद पढ़कर यह सिद्ध करके भी दिखाया। उनके इस दावे पर समिति बैठाई गई, जिसके बाद यह साबित हुआ कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि गोंडी लिपि है। इस बात का जिक्र उन्होंने अपनी पुस्तक सैंधवी लिपि का गोंडवी भाषा में उद्वाचक में किया है। उन्होंने द्रविड़ को एक शब्द बताया जो दक्षिण भारत से संबंध रखता है और दक्षिण भारत का समग्र भूभाग पंच द्रविड़ कहलाता है। उन्होंने यह भी कहा कि सिंधु घाटी सभ्यता की भाषा प्रोटो द्रविड़ कालीन थी। प्रोटो द्रविड़ का मतलब है सबसे प्राचीन लोग। इतिहासकार मनसाराम कुमेसर ने भी इस बात का जिक्र अपनी पुस्तक प्रधान आदिवासी सभ्यता में किया है। उन्होंने कहा है कि यह लोग मीना, गोंड, भील जैसे समुदाय से संबंध रखते थे। अगर आप गोंडी समुदाय या गोंडवाना लैंड के बारे में और जानना चाहते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित सभी प्रश्नों का जवाब जानना चाहते हैं, तो आप मोतीराम कंगाली, मनसाराम कुमरेसर जैसे इतिहासकारों की पुस्तक पढ़ सकते हैं।
उन्होंने कहा कि जिस तरह से हम वेद, पुराण, उपनिषदों को पढ़कर, सुनकर, समझकर और पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर कहते हैं कि आर्य रामायण काल से थे, वैसे ही अगर द्रविड़ों की बात की जाए तो रावण को द्रविड़ कहा गया है और भारत में द्रविड़ से पहले प्रोटो द्रविड़ भी थे, जिनका इतिहास 25 साल करोड़ पहले का बताया जाता है और इसकी पुष्टि एडवर्ड सुएस ने की है। मोतीराम कंगाली ने अपनी पुस्तक में बताया कि पूरा पाषाण काल के इंसानों में इंसानियत कम थी। वह अपने पेट भरने के लिए जानवरों के मांस को अपना भोजन बनाते थे। जानवरों को मारकर उनकी खाल का उपयोग वस्त्रों के रूप में करते थे। इसलिए उस समय हमें गणराज्य जैसी प्रथा देखने को मिलती थी। गोंडी भाषा में गुफाओं को कोया कहा जाता है और जो लोग नदियों के किनारे द्वीप पर रहते थे उन्हें कोया मुरीद द्वीप या कोयतूर कहा जाता था। पूरा पाषाण काल में जो शैलचित्र मिले हैं उनसे पता चलता है कि उस समय रह रहे लोग द्रविड़ जाति के थे और उस समय पूरा पाषाण काल के लोग नर्मदा और उसके सहायक नदियों के आसपास रहते थे। धीरे धीरे इनका क्षेत्र विस्तार हुआ और मध्य पाषाण काल तक आते आते यह जाति मैंकल, कैमूर, पेंक मेढ़ी और सतपुड़ा तक फैल गई। पेंक मेढ़ी में ही शंभुशेख का जन्म हुआ और यहीं से 28 शंभुशेख की जो नियमावली है उसकी शुरुआत हुई। इसी काल में एक और चीज देखने को मिलती है कि गोंडवाना के जो गढ़ धारक हैं उन्होंने ये फैसला लिया कि किसी को भी उनके नाम के सरनेम से नहीं पुकारा जाएगा, बल्कि उसे किसी पक्षी, प्राणी या पेड़ के नाम से पुकारा जाएगा। जैसे उस समय जो राजा थे उन्हें अपनी संस्कृति के किसी घटक को अपना वंश बनाया, जैसे नागवंशी, मत्स्यवंशी और भी बहुत सारे वंश हमें प्राचीन काल में देखने को मिलते हैं। गोंडवाना लैंड में सिर्फ गोंड जाति ही निवास नहीं करती थी, बल्कि और भी बहुत सारी जातियां निवास करती थी। आपको अगर और डिटेल जानना है तो राजेंद्र बाबू ढाके की पुस्तक गोंडवाना लैंड का मानव गोंड को पढ़ सकते हैं, जिसमें गोंडवाना का साम्राज्य कैसा था, गोंडवाना के लोग कैसे दिखते थे, कैसे बोलते थे, कैसे रहते थे, उनकी संस्कृति क्या है, यह सारी बातें पुस्तक में आप पढ़ सकेंगे। गोंडवाना के लोग कृषि पशुपालन करते थे और पशुओं में बहुत सारे पशु थे, लेकिन घोड़े का जिक्र हमें आर्यों के आगमन के बाद मिलता है। इतिहासकारों का कहना है कि घोड़ा मध्य एशिया का पशु है और जब मध्य एशिया से आर्यों का आगमन भारत में हुआ तब पशु भी उनके साथ भारत में आए, ऐसा राजेंद्र बाबू ढोके ने अपनी पुस्तक में लिखा है। उन्होंने कहा कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई में जो पुरातात्विक साक्ष्य मिले उससे ये पता चलता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग भी वैसे ही पूजा करते थे जैसे गोंडवाना के लोग करते हैं। उनके देवी देवता भी वैसे ही थे। इस तरह हम अगर इन इतिहासकारों की बातों पर भी ध्यान दें, इनकी खोज पर ध्यान दें, इनकी पुस्तकों को पढ़े, तो हमें पता चलेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता गोंडी सभ्यता है। इसीलिए सिंधु घाटी सभ्यता को द्रविड़ सभ्यता कहा जाता है और भारत में आर्यों के आगमन से पूर्व रहने वाले लोग द्रविड़ थे।
ऐतिहासिक स्रोतों के आधार पर हमने जाना कि द्रविड़ भारत के मूल निवासी हैं और द्रविड़ों का संबंध आदिवासियों से है। आदिवासियों को जनजाति भी कहते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाले हर सीरीज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। भारत की जनजातियों में गोंड समुदाय सबसे बड़ी जनजाति है जो जनसंख्या के मामले में पहले स्थान पर आती है। लेकिन यह जो गोंड समुदाय है जिसके बारे में ऐसा कहा जाता है कि यह द्रविड़ परिवार की एक जनजाति है जो संभवतः 5वीं 6वीं शताब्दी में दक्षिण से गोदावरी तट को पकड़कर मध्य भारत के पहाड़ों तक फैल गई और कहा जाता है कि आज भी मोदियाल गोंड जैसे समूह भारत में है। गोंड जनजाति गोंडी भाषा बोलते हैं और तेलुगु, कन्नड़, तमिल आदि से संबंध रखते हैं। आज के इस वीडियो में हम पहले यह जानेंगे कि द्रविड़ से पूर्व की संस्कृति क्या थी, यानी कि प्रोटो द्रविड़ कौन थे। लेकिन प्रोटो द्रविड़ की बात करने से पहले आइए थोड़ा यह भी समझ लेते हैं कि आदिवासियों का इतिहास क्या है। भारत का इतिहास जानने के लिए आदिवासियों का इतिहास जानना भी बेहद जरूरी है। आदिवासियों का इतिहास लगभग 25 करोड़ साल पहले का है और ऐसा कहा जाता है कि मानव की उत्पत्ति 35 करोड़ साल पूर्व हुई। आदिवासियों की उत्पत्ति एक रहस्यमयी कहानी है। अब यह कहानी क्या है इसके बारे में भी हम बात करेंगे, लेकिन फिलहाल एक बात तो साफ है कि आदिवासियों का मतलब है आदिकाल से रहने वाले लोग। आदिवासियों की पहचान उसकी संस्कृति से होती है और वह अपनी संस्कृति को आज भी बचाए हुए हैं। आदिवासी प्रकृति प्रेमी होते हैं, प्रकृति को ही भगवान मानते हैं और प्रकृति की ही पूजा करते हैं। आदिवासी समाज में पुरुषों और महिलाओं को एक समान अधिकार प्राप्त था। आदिवासी एक ऐसा समुदाय है जिसका उल्लेख हमें पौराणिक ग्रंथों, यहाँ तक कि ऋग्वेद की ऋचाओं में भी मिलता है। तो आइए अब बात करते हैं द्रविड़ पूर्व सभ्यता की, जिसे प्रोटो द्रविड़ सभ्यता कहते हैं। मतलब कि जो द्रविड़ से पहले की सभ्यता है उसे द्रविड़ पूर्व सभ्यता कहते हैं। इतिहासकारों का कहना है कि द्रविड़ सभ्यता से आज की बहुत सारी सभ्यता विकसित हुई है, लेकिन उससे पहले भी कुछ सभ्यता थी जिसे द्रविड़ पूर्व सभ्यता कहते हैं और द्रविड़ पूर्व सभ्यता में जो जनजातियां निवास करती थी उसे प्रोटो द्रविड़ कहते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता यानी कि द्रविड़ सभ्यता से पूर्व कोया वंशी कोयतूर लोग निवास करते थे। कोया का अर्थ गुफाओं कंदराओं से है और वर्तमान में आज की विकसित तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम आदि जो द्रविड़ भाषा है उनके पूर्व की भाषा है। ऐसा इतिहासकार मोतीराव कंगाली सहित अनेक इतिहासकारों विद्वानों का कहना है। और साथ ही उनका यह भी कहना है कि मीन, गोंड, भील यह सारी जनजाति द्रविड़ पूर्व जनजाति है। दक्षिण भारत में बोली जाने वाली तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम और तुलु यह पंच द्रविड़ भाषाएं किसी एक मूल द्रविड़ भाषा से ही जन्म लेकर विकसित हुई है। तो आइए अब एक नजर में जान लेते हैं आदिवासियों की प्रमुख जनजातियों के बारे में। गोंड। गोंड का अपना एक प्रदेश था जिसे गोंडवाना लैंड कहते हैं। संथाल। संथाल अपने आप में एक स्वतंत्र जनजाति है जो संथाली भाषा बोलते हैं। संथाल जनजाति ही एक ऐसी जनजाति है जिसमें लड़कियों को भी वही स्थान प्राप्त है जो लड़कों को प्राप्त है। लड़कियों के पैदा होने पर भी वही खुशी मनाई जाती है जो लड़कों के पैदा होने पर मनाई जाती है। भील। भील जनजाति का इतिहास गौरवशाली रहा है। इसकी जनसंख्या मध्य प्रदेश में सबसे अधिक पाई जाती है। साथ ही यह लोग गुजरात, राजस्थान और महाराष्ट्र में भी निवास करते हैं। भील लोग प्रकृति के साथ साथ भगवान शिव की आराधना करते हैं। भील लोग अनेक कलाओं में पारंगत होते हैं। इतिहास में अगर हम देखें तो इन्होंने जहां अनेक युद्धों को जीता, वहीं यह प्रसिद्ध साड़ी निर्माता भी हैं। अहोम जनजाति। अहोम जनजाति 13वीं सदी में म्यांमार से ब्रह्मपुत्र घाटी तक आ बसी। ऐसी ही अनेक जनजातियां हैं। ऐसा कहा जाता है कि मौजूदा समय में आदिवासियों की 600 से भी अधिक जनजातियां हैं। हर घर कच्चा था, लेकिन हर घर में खुशियां थी। स्त्रियों का सम्मान था और समाज पितृसत्तात्मक था। न कोई कर था, न कोई वर्ण व्यवस्था थी, पशुधन था। ऐसा जीवन था 1500 ईसा पूर्व का। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि जहां 1500 ईसा पूर्व में स्त्रियों को सम्मान की नजर से देखा जाता था, वहीं 1000 ईसा पूर्व तक आते आते समाज में स्त्रियों की स्थिति निम्न हो गई। स्त्रियों को ढोल, गवार, शूद्र, पशु, नारी ये सब तारण के अधिकारी समझा जाने लगा। जहां हर मनुष्य एक बराबर था, वहीं मनुष्य को ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र में बांट दिया गया। कर्म की जगह जाति को महत्व दिया जाने लगा। आखिर इतना बड़ा बदलाव कैसे आया कि कुप्रथाओं का जन्म हुआ, लोगों में इंसानियत मर गई, प्रतिष्ठा के नाम पर पशु बलि दी जाने लगी, समाज में धार्मिक आंदोलन शुरू हो गए, लोगों में आपसी मतभेद हो गए। क्या यही था अखंड भारत का समाज या आएगा कोई बदलाव? जानिए वैदिक history Rakhi Khosla YouTube channel पर origin the series of Indian history में। यह निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता कि आर्य अपनी मूल मातृभूमि को छोड़कर अलग अलग भूमि पर कब रहना शुरू किए, और न ही यह कहा जा सकता है कि वे भारत में पहली बार कब दिखाई दिए। बस वेद के अनुसार इतना कहा जा सकता है कि वैदिक युग की शुरुआत 1500 ईसा पूर्व में आर्यों ने भारत में गंगा के मैदानों से की थी। वेद हिंदुओं का पवित्र ग्रंथ है जिसमें संसार का समस्त ज्ञान छिपा है। वेद की उत्पत्ति ब्रह्मा जी ने अपने मुख से सृष्टि में ज्ञान को प्रसारित करने के लिए की थी। वेद का ज्ञान मनुष्य तक वैदिक सभ्यता में पहुंचा क्योंकि वेद की रचना वैदिक सभ्यता में हुई। उससे पहले वेद केवल श्रुति ज्ञान था, इसीलिए वेद को श्रुति ज्ञान भी कहा जाता है क्योंकि उस समय किसी भी लिपि का निर्माण नहीं हुआ था। पृथ्वी लोक में यह ईश्वरीय ज्ञान ब्रह्मा जी ने सबसे पहले चार ऋषियों अग्नि, वायु, आदित्य, अंगिरा को दिया था। धीरे धीरे यह श्रुति ज्ञान ऋषियों द्वारा शिष्यों को देना प्रारंभ किया गया, लेकिन वेद को सिर्फ सुनकर याद नहीं रखा जा सकता था। इसीलिए मानव कल्याण के लिए वेद को संकलित कर लिखित रूप में मानव के समक्ष प्रस्तुत करने की आवश्यकता हुई। तब सभी ऋषियों ने महर्षि वेदव्यास से आग्रह किया कि वेदों की रचना की जाए। ऋषियों के अनुरोध पर महर्षि वेदव्यास ने वेद को चार भागों ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अर्थवेद में विभाजित कर समस्त मानव के समक्ष प्रस्तुत किया ताकि कम बुद्धि एवं कम स्मरणीय रखने वाले भी वेद का अध्ययन कर सके। वेद मनुष्य का मार्गदर्शन नहीं कर पाते अगर हमारे देश में ऋषि मुनि नहीं होते। इस तरह हम कह सकते हैं कि भारत ऋषि मुनियों का देश रहा है। वेद हमें बताता है कि वैदिक युग की शुरुआत सिंधु घाटी सभ्यता के 250 वर्ष बाद भारत गंगा के मैदानों से आर्यों ने की थी। वेद देवों की भाषा संस्कृत में लिखा हुआ है और आर्य भी संस्कृत बोलते थे। वैदिक सभ्यता अपने आरंभिक दिनों में धीरे धीरे दो कालखंडों 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक यानी कि पूर्व वैदिक काल जिसे ऋग्वैदिक काल भी कहा जाता है और 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक जिसे उत्तर वैदिक काल कहा जाता है में बटी हुई थी।
आज की इस वीडियो में हम पूर्व वैदिक काल के बारे में जानेंगे। वैदिक युग में ही भारत में आर्यों का आगमन हुआ, जिन्होंने वैदिक सभ्यता को विकसित किया। आर्यों को संस्कृत का ज्ञान था, इसीलिए आर्य खुद को श्रेष्ठ व अन्य भारतीयों को असभ्य मानते थे। वे अन्य भारतीयों को भी आर्य जाति में मिलाने व संस्कृत का ज्ञान देना चाहते थे। इसीलिए आर्यों ने भारत का आर्यकरण करने और संस्कृत के प्रचार प्रसार के लिए दो ऋषियों को जिम्मा सौंपा था, दक्षिण भारत में अगस्त्य ऋषि को और उत्तर भारत में राजा विदेह के पंडित गौतम राहुगण को। लेकिन गौतम राहुगण उत्तर भारत का आर्यकरण करने के लिए जब गंडक नदी पार कर रहे थे तो उनके मुख में जली ज्वाला बुझ गई थी, जिसे उन्होंने तपस्या कर कर हासिल की थी। इसीलिए गौतम राहुगढ़ ने इस स्थान को श्रापित भूमि कहा और वहीं से वापस लौट गए। वैदिक युग में ही भारत में आर्यों का आगमन हुआ, जिन्होंने वैदिक सभ्यता को विकसित किया। ऐसा माना जाता है कि आर्य पढ़े लिखे सभ्य इंडो आर्यन भाषा बोलने वाले घुमंतु जाति के लोग थे, जो भारत में हजारों वर्षों पूर्व अपने पशुओं के साथ उत्तर पश्चिमी पहाड़ों से आते हुए दिखाई दिए होंगे। वे किस क्षेत्र से आ रहे थे इस बारे में भी कुछ स्पष्ट नहीं है, लेकिन कुछ इतिहासकारों का कहना है कि आर्य स्टेपी के मैदानों से यूरोप से उठकर भारत आए। उन्हें देखकर उस वक्त वहां बसी सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने बाहरी लोगों को अपने क्षेत्र में आने से रोका होगा, लेकिन तब उनकी संख्या कम होगी। बाद में जब उनकी संख्या बढ़ी तो सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग उन्हें रोक नहीं पाए होंगे। तभी तो संक्रमण काल के दौरान हमें सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक काल दोनों के लोग देखने को मिलते हैं, जो धीरे धीरे पंजाब के उत्तर पश्चिमी, जहां सिंधु, सरस्वती, झेलम, चिनाब, रावी, सतलुज, व्यास 7 नदियां हैं, जिसे सप्त सिंधु भी कहते हैं, में आकर बस गए। 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक आर्यों ने वहीं अपना जीवन व्यतीत किया। इस काल को पूर्व वैदिक काल कहा गया। इस काल में महर्षि वेदव्यास ने वेद के प्रथम भाग ऋग्वेद की रचना की थी, इसीलिए इस काल को ऋग्वैदिक काल भी कहा जाता है। वेद मनुष्य का मार्गदर्शन नहीं कर पाते अगर हमारे देश में ऋषि मुनि या यूं कहे कि आर्यनन नहीं होते। आर्यनन उन्हें कहते हैं जो वन में रहकर तपस्या करते थे और वन में रहकर पुस्तकों की रचना करते थे। वेद से पता चलता है कि आर्य पंजाब में केंद्रित एक कांस्य युग के ग्रामीण सभ्यता के लोग थे, जो चरवाहे और पशुपालन का काम करते थे। उन्हें कृषि की जानकारी नहीं थी, लेकिन जिनके यहाँ गाय हुआ करती थी उसे धनवान माना जाता था। वहाँ के लोग दूध से बनी चीजें जैसे दही, घी, मक्खन का प्रयोग खुद के भोजन के अलावा छोटे मोटे व्यापार के लिए कर लेते थे। उस समय व्यापार ज्यादा उन्नत व्यवस्था में नहीं था, इसीलिए लोगों से कोई कर भी वसूला नहीं जाता था। अगर किसी को कर देना भी होता था तो वो अपनी इच्छा से दे सकता था, जिसे उस वक्त बलि कहा जाता था। उस समय के लोग ज्यादा आर्थिक संपन्न नहीं थे, लेकिन फिर भी यह ग्रामीण सभ्यता अपना जीवन सुखपूर्वक व्यतीत करती थी। समाज पितृसत्तात्मक था, लेकिन महिलाएं घर का सारा काम करने के साथ साथ शिक्षा भी ग्रहण करती थी और पुरुषों के साथ धार्मिक अनुष्ठानों, यज्ञ हवन में भी भाग लेती थी।
इस काल में तीन विदुषी महिलाएं, जिनमें अपाला, घोषाल, लोपामुद्रा हुई, जिनका जिक्र हम origin the series of Indian history में आगे आने वाली सीरीज में करेंगे, लेकिन फिलहाल आगे बढ़ते हैं। इस युग में स्त्रियों को पुनर्विवाह करने की भी इजाजत थी। दहेज प्रथा, बाल विवाह जैसी कोई कुप्रथा नहीं थी। समाज राज्यों के बजाय जनजातियों में संगठित था और जन सबसे बड़ी सामाजिक इकाई थी। जन का मतलब होता है लोग। कबीले के लोग ज्यादा आर्थिक संपन्न नहीं थे, इसलिए उनमें कोई भेदभाव भी नहीं था। लेकिन फिर भी कबीले के लोगों में आपसी लड़ाई ना हो, समाज सुव्यवस्थित ढंग से चल सके, इसके लिए उस समय भी प्रशासन था। उस समय जन की देखरेख करने के लिए राजा नहीं, राजन होता था, यानी कि राजा वाली प्रथा अभी पूर्व वैदिक काल में नहीं आई थी। कबीले में जो सबसे शक्तिशाली व्यक्ति होता था उसे राजन बनाया जाता था, जिसका अधिकार बहुत सीमित होता था क्योंकि कबीले की संख्या ज्यादा नहीं होती थी। लेकिन फिर भी राजन की सहायता के लिए कई समूह बने होते थे, जैसे समिति, सभा, विदत और गण। समिति आम लोगों की संस्था थी जिसमें कबीले के सभी लोग, पुरुष सहित महिलाएं भी शामिल होती थी और सभी मिलकर राजन को सलाह भी देते थे। लेकिन सभा और गण में उच्च वर्ग के पढ़े लिखे लोग ही शामिल होते थे। विदित का काम लड़ाई झगड़ा, लूट कर जैसी मुद्दों में न्याय दिलाना होता था। इसके अलावा राजन की सहायता के लिए पुरोहित भी होते थे, जो राजन को धर्म संबंधी सलाह देते थे। सेनानी सैन्य व्यवस्था की सलाह देते थे। हालांकि इस समय तक राजन इतने शक्तिशाली नहीं थे कि नियमित सेना रख सके, इसीलिए युद्ध की स्थिति जब भी उत्पन्न होती थी तब कबीले के लोग ही सैनिक बन जाते थे। सेना में मुख्य रूप से पैदल और घोड़े का प्रयोग किया जाता था। और अगर दास प्रथा की बात की जाए तो उस समय दास प्रथा तो थी, लेकिन दास प्रथा इतनी कठोर नहीं थी कि कहा जाए कि शोषण होता था, क्योंकि उस समय समाज में कर्म के आधार पर वर्ण व्यवस्था थी, यानी कि जिसको जिस तरह का काम आता था वह उस तरह का काम करता था। पूर्व वैदिक आर्य पूजा पाठ में विश्वास रखते थे और प्रकृति व देवी देवताओं की पूजा किया करते थे। इस तरह कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक पूर्व वैदिक काल के लोग शांतिप्रिय तरीके से अपना जीवन यापन करते हुए धीरे धीरे अपने क्षेत्र का विस्तार कर रहे थे और 1000 ईसा पूर्व तक आर्य गंगा के मैदानों से आगे बढ़कर उत्तर की तरफ बढ़ते जा रहे थे। जो उत्तर की तरफ बढ़ चुके थे उन्हें उत्तर वैदिक आर्य कहा जाने लगा और यहीं से उत्तर वैदिक युग की शुरुआत हुई। लेकिन 1000 ईसा पूर्व के आसपास जमीन से एक ऐसा धातु मिला जिसकी खोज से विकास की एक ऐसी आंधी चली कि एक क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ, जहां एक और ग्रामीण सभ्यता एक बार फिर नगरीय सभ्यता में विकसित हुई, तो वहीं हिंदू धर्म के साथ साथ जैन और बौद्ध धर्म का भी उदय हुआ। आखिर वह कौन सा धातु था जिसके मिलने से अपने अपनों में ही मतभेद होने लगा, जातियों के आधार पर समाज का बंटवारा होने लगा, स्त्रियों को सभी दुख का कारण माना जाने लगा। जानने के लिए सुनते रहिए origin the series of Indian history.
भारत में पंजाब के सिंध प्रांत से अपने जीवन की शुरुआत करते हुए पशु और चरवाहे चलाने वाले घुमंतु जाति के आर्य अपने क्षेत्र का विस्तार करते हुए 1000 ईसा पूर्व में उत्तर की तरफ आ रहे थे, तो इनका सामना उत्तरकालीन हड़प्पा के लोगों, जो जलवायु परिवर्तन की मार से बच गए होंगे, उनसे हुआ होगा, जो बाद में आर्यों में मिल गए होंगे। फिर यहीं से शुरुआत हुई उत्तर वैदिक काल की। ऐसा हम नहीं बल्कि यजुर्वेद, सामवेद और अर्थवेद के अलावा ब्राह्मण ग्रंथ, आर्यन ग्रंथ और उपनिषद ग्रंथ कहता है। इस बात की पुष्टि साहित्य के अलावा जमीन के अंदर से मिले पुरातन अवशेषों से भी होती है। पुरातन अवशेषों में 4 प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले हैं, जिनमें काले लाल रंग के मिट्टी के बर्तन जिनका इस्तेमाल गैर आर्य करते थे, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। वहीं लाल मिट्टी के बर्तन जिसका इस्तेमाल सामान्य लोग और चित्र वाले मिट्टी के बर्तन उच्च वर्ग के लोग करते थे। साथ ही उत्तरकालीन पॉलिश वाले मिट्टी के बर्तन भी मिले हैं। लेकिन खुदाई के दौरान जहां जहां चित्र वाले मिट्टी के बर्तन मिले, वहां वहां एक ऐसा धातु मिला जिसके मिलने से उत्तर वैदिक काल के लोगों के जीवन में क्रांतिकारी परिवर्तन आया। हालांकि जमीन के नीचे से धातु का मिलना कोई नई बात नहीं थी, क्योंकि सृष्टि के बनने तक की प्रक्रिया में हमें पता चला कि किस तरह से समुद्र में ज्वालामुखी के फूटने से जमीन के अंदर के धातु बाहर निकलकर धरती के चारों तरफ फैल गए थे, जिनमें तांबा, कॉपर और कांस्य ब्रोंज धातु मध्य पाषाण से नवपाषाण काल यानी पूर्व वैदिक काल तक आते आते खोज लिया गया था। लेकिन उत्तर वैदिक काल में एक ऐसा धातु मिला जिससे समाज पूरी तरह से बदल गया। अब तक हमने 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व यानी पूर्व वैदिक काल तक के ग्रामीण लोगों के जीवन के बारे में जाना था कि वह कैसे शांतिप्रिय तरीके से अपना जीवन जी रहे थे। न आपस में भेदभाव था और न ही पुरुषवादी मानसिकता थी। लेकिन 1000 ईसा पूर्व एक ऐसे धातु की खोज हुई जिसके कारण धार्मिक आंदोलन हुए। ग्रामीण सभ्यता नगरीय सभ्यता में तो बदल गई, लेकिन समाज की सोच छोटी हो गई। ढोल, गवार, शूद्र, पशु, नारी, ये सब ताड़न के अधिकारी जैसी सोच भी यहीं से विकसित हुई। यह धातु था लोहा। लोहे की खोज ने लोगों को आर्थिक दृष्टि से मजबूत तो कर दिया, और ऐसी लौह क्रांति आई कि लोग लकड़ी और पत्थर की जगह लोहे के हथियार बनाना सीख गए। लोग लोहे के हथियार से जंगल को फटाफट साफ करने लगे। जंगल के साफ होते ही लोगों ने कृषि करना शुरू कर दिया। कृषि से उनके आर्थिक जीवन में सुधार हुआ और ज्यादा अनाज उत्पन्न होने से अन्य देशों से भी व्यापार करने लगे। इससे वे आर्थिक दृष्टि से मजबूत हो रहे थे। हालांकि मुद्रा का प्रयोग अभी भी नहीं हुआ था, लेकिन जब व्यापार का स्तर बढ़ा तो धीरे धीरे कर व्यवस्था भी शुरू हो गई। कर बढ़ने से राजन की आय बढ़ने लगी, आय बढ़ने से सैन्य शक्ति बढ़ी और इस तरह पूर्व वैदिक काल का समाज ग्रामीण सभ्यता से नगरीय सभ्यता में विकसित होने लगा। और यहीं से पूर्व वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल के लोगों में अंतर भी दिखाई देने लगा। उत्तर वैदिक काल में आर्थिक जीवन के अलावा राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक जीवन में भी बदलाव आया। जन का आकार बड़ा होकर जनपद में बदल गया, जैसे भरत जन और पुरुजन मिलकर बनाए थे कुरुजन। राजन का पद वंशानुगत हो गया और अब तक राजन की सहायता के लिए जो समिति, सभा, विदित गण व अन्य लोग थे, उत्तर वैदिक काल में उनका महत्व भी कम होने लगा। उत्तर वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था कर्म की जगह जाति के आधार पर हो गई। वहीं इस काल में गोत्र की उत्पत्ति हुई, जिसमें कहा गया कि एक ही गोत्र के लोग विवाह नहीं कर सकते। आश्रम व्यवस्था भी इस काल में देखने को मिली।
जिसमें मानव के जीवन को 25-25 वर्ष की चार अवस्थाओं, ब्रह्मचर्य अवस्था, गृहस्थ अवस्था, वानप्रस्थ अवस्था, मोक्ष अवस्था में बांट दिया गया। स्त्रियों की स्थिति की बात की जाए तो पूर्व वैदिक काल में जहां स्त्रियों को पूजा पाठ, कर्मकांड, हवन, यज्ञ में शामिल होने दिया जाता था, वहीं उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों को धार्मिक अनुष्ठानों में शामिल होने से रोक दिया गया। स्त्रियों से शिक्षा का अधिकार कम कर दिया गया और बहुत सी कुप्रथाएं शामिल हो गई, जैसे पर्दा प्रथा, बाल विवाह। इस तरह से देखा जाए तो आर्थिक दृष्टि से मजबूत होते ही उत्तर वैदिक काल के लोगों में बहुत बड़ा बदलाव आया। वे पुरुषवादी मानसिकता के हो गए। वे स्त्रियों को सभी दुख का कारण मानने लगे। इससे स्त्रियों की स्थिति निम्न होते जा रही थी और पुरुषों का वर्चस्व बढ़ता जा रहा था। वहीं दूसरी तरफ ब्राह्मण और क्षत्रिय दोनों में आपसी मतभेद शुरू हो गए। ब्राह्मण चाहते थे कि उनका वर्चस्व रहे और क्षत्रिय चाहते थे कि उनका। इसीलिए ब्राह्मण और क्षत्रिय दोनों अपनी प्रतिष्ठा दिखाने के लिए जगह जगह धार्मिक अनुष्ठान, यज्ञ, कर्मकांड करने लगे थे, जिससे दान और पशु बलि की संख्या बढ़ने लगी, जिसका परिणाम यह हुआ कि उत्तर वैदिक काल के अंत में उपनिषदों की रचना हुई। उपनिषदों में कर्मकांडों की आलोचना की गई। इस आलोचना का प्रभाव यह हुआ कि समाज में एक दूसरा वर्ग उभर कर सामने आने लगा, जो धार्मिक अनुष्ठानों, यज्ञ, कर्मकांडों के ढोसलों से दूर हटना चाहता था। ऐसे लोगों को नई दिशा देने के लिए एक नया धर्म उभर कर सामने आया। इस नए धर्म के उभरने से क्या आर्य वंश का पतन हो जाएगा? आखिर कौन सा था वह नया धर्म? इस नए धर्म के आने से क्या स्त्रियों की स्थिति में सुधार होगा? जानने के लिए सुनते रहिए origin the series of Indian history. अब तक आपने देखा कि किस तरह से उत्तर वैदिक काल में कुरीतियों, कुप्रथाओं का जन्म हुआ। स्त्रियों से उनके अधिकार छीन लिए गए, स्त्रियों को अपमान की नजर से देखा जाने लगा। श्रेष्ठ विचारधारा के तहत समाज में अपना वर्चस्व स्थापित करने की होड़ में किस तरह से ब्राह्मणों ने वर्ण व्यवस्था स्थापित कर दी। धार्मिक आडंबर, कर्मकांड, पशु बलि, यहाँ तक कि धर्म के नाम पर आंदोलन शुरू हो गए, जो आज भी हमारे समाज में कहीं न कहीं वही कुरीतियां, वही कुप्रथाएं देखने को मिल जाती हैं। चाहे भारत में राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का मामला देखा गया हो, या जाति के नाम पर भूतपूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को ब्राह्मणों द्वारा उड़ीसा के पुरी जगन्नाथ मंदिर में प्रवेश से वर्जित किया गया हो। लेकिन उत्तर वैदिक काल में यह सब इतनी चरम सीमा पर पहुंच गया था कि समाज में उस समय एक ऐसा वर्ग भी था जो इन सब धार्मिक आडंबर, कर्मकांड, देवी देवताओं, मूर्ति पूजाओं से दूर रहना चाहता था, जो इन सब दिखावों से परे मानवता को श्रेष्ठ मानता था। और इस विचारधारा के लोग वैदिक काल से ही नहीं बल्कि अति प्राचीन काल से भारत में रह रहे थे, जिनकी मूल संस्कृति में प्रकृति, वास्तविकता, मानवता सर्वश्रेष्ठ थी। इस विचारधारा के लोग कोई और नहीं बल्कि भारत के मूल निवासी आदिवासी थे, जिनकी संस्कृति गोंडी संस्कृति थी और इसके प्रमाण हमें खुदाई में, गुफाओं में भी देखने को मिलते हैं। इनकी संख्या कम जरूर थी, लेकिन मूल निवासियों की इन विचारधाराओं से प्रभावित होकर उत्तर वैदिक काल में एक नए धर्म का जन्म हो रहा था, जिसे बौद्ध धर्म कहा गया।
हालांकि बौद्ध धर्म कोई नया धर्म नहीं था। सम्राट अशोक के काल से बौद्ध संस्कृति के पुरातन साक्ष्य हमें देखने को मिलते हैं। आज भी हमें खुदाई में जो अवशेष मिलते हैं वह या तो आदिवासी समुदाय के होते हैं या फिर बुद्धकालीन होते हैं। लेकिन फिर भी भारत की अति प्राचीन संस्कृति की बात की जाए तो गोंडी संस्कृति और बुद्ध संस्कृति को लेकर हमारा समाज यह स्वीकार करने को तैयार नहीं कि गोंडी संस्कृति अति प्राचीन संस्कृति है। गोंडी संस्कृति के इतिहास को पुस्तकों में न पढ़ाए जाने के कारण बुद्ध संस्कृति को भारत की प्राचीन संस्कृति समझा जाता है, जबकि गौतम बुद्ध जब साधारण व्यक्ति सिद्धार्थ थे तो उन्होंने भारत भ्रमण के दौरान मूल निवासी आदिवासी समाज से बहुत कुछ सीखा, समझा और उनकी विचारधारा से प्रभावित हुए थे। आगे चलकर बुद्ध ने आदिवासियों के त्रिशरण मार्ग को अपना सिद्धांत बनाया, लोगों को संदेश दिए जो लोगों के बीच काफी प्रचारित प्रसारित हुआ। इस तरह उनके इस विचारधारा को मानने वाला हर इंसान बुद्ध को मानने लगा। इसीलिए भारत को बौद्धमय भारत भी कहा जाता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि बुद्ध संस्कृति गोंडी संस्कृति के ही समकालीन है। बुद्ध संस्कृति भी उसी विचारधारा को मानता है जो भारत के मूल निवासियों की विचारधारा है। यह हम नहीं बल्कि मोतीराम कंगाली, मनसाराम कुमरे जैसे हमारे देश के अनेक इतिहासकारों का कहना है, जिनकी पुस्तक आदिवासी और बुद्धकाल, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पुस्तक आदिवासी एंड his धम्म को पढ़कर आप बहुत कुछ जान सकते हैं, समझ सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ वेद में विश्वास रखने वाले लोग वैदिक संस्कृति को भारत की अति प्राचीन संस्कृति मानते हैं, जो कि सिर्फ लिखित रूप में तो हमारे सामने है, जिसे हम पौराणिक कथाओं के रूप में सुनते, समझते और जानते हैं। लेकिन जब वास्तविकता की बात की जाए तो वैदिक सभ्यता से भी पुरानी सिंधु घाटी सभ्यता और उससे पहले प्रोटो द्रविड़ का इतिहास हमें देखने को मिलता है, जिसको लेकर मैंने वीडियो बनाई हुई है। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप Description बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाकर वीडियो को देख सकते हैं। भारत के इतिहास को अगर हम अच्छे से जानेंगे, समझेंगे तो पाएंगे कि प्राचीन काल से भारत की मूल संस्कृति में धार्मिक आडंबर नहीं बल्कि प्रकृति, वास्तविकता और मानवता श्रेष्ठ थी। भारत के मूल निवासी आदिवासी जहां जल, जमीन, जंगल को अपना सब कुछ मानते थे, किसी देवी देवता को नहीं बल्कि प्रकृति को पूजते थे, नास्तिक आस्तिक से परे वास्तविकता में विश्वास रखते थे। उनकी इसी विचारधारा से प्रभावित होकर ही बुद्ध विचारधारा भारत में विकसित हुई, जो मूल निवासियों की विचारधारा से संबंध रखती है। लेकिन भारत की प्राचीन संस्कृति की बात की जाए तो गोंडी संस्कृति भारत की अति प्राचीन संस्कृति कही जाती है, जिसको देश भर के सामने प्रमाणों के साथ सिद्ध करने के लिए आदिवासी समाज संघर्ष भी कर रहा है, जो एक दिन कामयाब भी होगा। लेकिन उत्तर वैदिक काल में जो धार्मिक कर्मकांड आडंबरों का सिलसिला चल रहा था, वो बौद्ध धर्म के आने से कम होता चला गया और इस तरह वैदिक धर्म धीरे धीरे अपनी समाप्ति की ओर अग्रसर होने लगा।
गोंडी धर्म से प्रभावित होकर वर्षों से चला आ रहा बौद्ध धर्म उत्तर वैदिक काल में तब उभरकर सामने आने लगा जब धार्मिक कर्मकांड आडंबरों का खेल बढ़ता जा रहा था। अधिकांश लोग अंधविश्वास धार्मिक कर्मकांड से तंग आ गए थे और अब वह धार्मिक सुधार चाहते थे। ऐसे में समाज दो वर्गों में बट रहा था, एक आस्तिक लोगों का और दूसरा नास्तिक लोगों का। आस्तिक लोग देवी देवता, मूर्ति पूजा और ईश्वर में विश्वास रखते थे, जबकि नास्तिक लोग इन सब से परे प्रकृति और मानवता में विश्वास रखते थे। उनका प्रकृति और मानवता के प्रति अटूट विश्वास इसलिए था क्योंकि वह वर्ग बौद्ध धर्म को मानता था, जिसकी शुरुआत लगभग 563 ईसा पूर्व में हुई, जिसकी स्थापना 2600 वर्ष पहले गौतम बुद्ध ने की थी। इस काल को धार्मिक सुधार का काल भी कहा गया क्योंकि इस काल में ब्राह्मणों के वर्चस्व को कड़ी चुनौती मिली और यह धर्म आगे चलकर दुनिया का चौथा सबसे बड़ा धर्म कहलाया। इसके 520 मिलियन से अधिक अनुयायी हैं, जो वैश्विक आबादी का 7% से अधिक है, जिसे बौद्धों के रूप में जाना जाता है। इस धर्म के लोग अधिकतर चीन, कोरिया, जापान, श्रीलंका, भारत आदि देशों में रहते हैं। बौद्ध धर्म की उत्पत्ति की बात की जाए तो इसकी उत्पत्ति ईसाई और इस्लाम धर्म से पहले हुई थी। लेकिन अगर आप सबसे पहला धर्म कौन सा है इस बारे में जानना चाहते हैं तो इस पर मैंने वीडियो बनाई हुई है, जिसका लिंक Description बॉक्स में दिया जा रहा है। आप उस लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। गौतम बुद्ध को कुछ लोग भगवान या भगवान का अवतार मानते हैं, जबकि गौतम बुद्ध कोई भगवान के अवतार या भगवान नहीं थे, बल्कि बुद्ध एक विचारधारा है जिनकी विचारधारा को संसार के अनेक लोग मानते हैं, जिन्होंने संसार में आके एनिमिज्म की बात कही। बुद्ध एक साधारण मनुष्य थे जो क्षत्रिय कुल में पैदा हुए थे, जिनका जन्म 563 ईसा पूर्व में नेपाल के लुम्बिनी के कपिल वस्तु में शाक्यों के राजा शुद्धोधन के यहाँ वैशाख पूर्णिमा के दिन हुआ था। हालांकि कई इतिहासकारों ने गौतम बुद्ध का जन्म 623 ईसा पूर्व बताया है, लेकिन प्रमाणों के आधार पर जो सिद्ध हुआ है वह 563 ईसा पूर्व हुआ है। यह बात डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अपनी पुस्तक बुद्ध और उनका धम्म में भी लिखी है। लेकिन यहाँ एक बात सुनकर आपको बहुत हैरानी होने वाली है कि गौतम बुद्ध का असली नाम सिद्धार्थ नहीं था बल्कि सुकीर्ति था, जो भाषा वैज्ञानिकों का कहना है। भाषा विज्ञान कहता है कि सिद्धार्थ नाम संस्कृत का शब्द है और संस्कृत बुद्धकालीन भाषा नहीं है। बौद्धकालीन भाषा तो प्राकृतिक पाली है और लिपि धम्म लिपि है। हालांकि सिद्धार्थ नाम गौतम बुद्ध को उनके अनुयायियों ने दिया था। इस बात की पुष्टि भारत के जाने माने इतिहासकार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह ने भी की है। गौतम बुद्ध एक राजा के पुत्र थे और उनका जीवन एक राजकुमार की भांति बीत रहा था। लेकिन पिता को एक बात की चिंता अंदर ही अंदर सता रही थी, क्योंकि जब उनका जन्म हुआ था तो राजा शुद्धोधन ने एक पंडित से उनकी जन्म कुंडली दिखवाई थी, जिसमें पंडित ने कहा था कि यह बालक या तो आगे चलकर महान राजा बनेगा या फिर एक सन्यासी।
पुत्र के बारे में ऐसी बातें सुनकर कोई भी पिता अपने बेटे को सन्यासी बनते कैसे देख सकता था। इसी सोच में उन्होंने राजकुमार सिद्धार्थ को राजमहल के ऐशो आराम से बाहर निकलने नहीं दिया, क्योंकि उन्हें डर था कि अगर वह बाहर के लोगों का दुख दर्द देखेंगे तो हो सकता है कि उनका हृदय परिवर्तन हो जाए। समय बीतता गया, धीरे धीरे सिद्धार्थ विवाह योग्य हो गए। राजा शुद्धोधन ने उनका विवाह यशोधरा से कर दिया। लेकिन एक दिन सिद्धार्थ का मन राजमहल से बाहर निकलकर भ्रमण करने का हुआ। भ्रमण करने के लिए जब सिद्धार्थ अपने सारथी और सैनिकों के साथ राजमहल से बाहर निकले तो उन्होंने रास्ते में कई जगह ऐसे दृश्य देखे जिसने उन्हें अंदर से झकझोर दिया। भ्रमण के दौरान उन्होंने इंसानों को कई तकलीफों, पीड़ाओं से तड़पते हुए देखा तो वह भाव विभोर हो गए। उनके मन में अनेक विचार उत्पन्न होने लगे कि संसार में इतना दुख दर्द क्यों है। इन सवालों से घिरे राजकुमार सिद्धार्थ राजमहल लौट आए, लेकिन उनका मन इन सवालों के जवाब पाने के लिए बेचैन था। उनकी यह बेचैनी उन्हें एक दिन गृहस्थ जीवन त्यागने के लिए मजबूर कर दी और वह रात में सोते हुए अपनी पत्नी यशोधरा और अपने पुत्र राहुल को छोड़कर वन की ओर चले गए। घर छोड़ने के बाद वह 6 साल तक अपने सवालों का जवाब पाने के लिए यहाँ से वहां भटकते रहे, लेकिन 6 सालों में भी उन्हें अपने सवालों का जवाब नहीं मिला, बल्कि अन्न जल ग्रहण न करने के कारण उनका शरीर इतना दुबला पतला हो गया कि उनका शरीर पूरी तरह से कमजोर पड़ गया। कमजोरी की इस अवस्था में जब उन्होंने अपने पेट की त्वचा को स्पर्श किया तो उनका हाथ सीधे रीढ़ में लगा। अपनी इस हालत पर उन्होंने सोचा कि अगर मुझे सत्य को जानना है तो मेरा जीवित रहना भी जरूरी है। इस सोच के बाद उन्होंने भिक्षा मांगकर अपना जीवन व्यतीत करना शुरू किया। योग साधना और कड़ी तपस्या से अपने अंतर्मन को शांत किया और मन में उठ रहे सवालों का जवाब ढूंढना शुरू किया। वसंत का समय था। महात्मा बुद्ध बोध वृक्ष के नीचे बैठकर तपस्या कर रहे थे। तभी उन्हें यह बात समझ आई कि दुख की असली वजह क्या है और उसे दूर किस तरह किया जा सकता है। उन्होंने इस रास्ते को मध्य मार्ग का रास्ता कहा, जिसमें बहुत अधिक मोह और बहुत अधिक वैराग्य दोनों से बचने की बात कही गई है और जीवन को एक बैलेंस में जीने की बात पर जोर दिया गया है। उन्होंने जाना कि इस दुनिया में जो भी घट रहा है उसके पीछे कोई ना कोई कारण है। अगर हमारा जन्म हुआ है तो उसका भी कोई कारण है और हमारी मृत्यु होगी तो उसका भी कोई कारण होगा। हम इस ब्रह्मांड का ही हिस्सा हैं जिसमें हम दो हिस्सों में बटे हुए हैं। पहला हिस्सा शरीर का है और दूसरा हिस्सा मन का है। मन वही है जो इंसान को उसके शरीर से काम करवाती है। अगर हमारा मन अच्छे कर्म करने का है तो हम अच्छे कर्म करेंगे और अगर बुरा करने का है तो हम बुरे कर्म करेंगे।
गौतम बुद्ध अपनी सभी इंद्रियों को नियंत्रित रखने का उपदेश देते हैं। गौतम बुद्ध पुनर्जन्म और आत्मा को नहीं मानते हैं। बौद्ध धर्म सिखाता है कि किस तरह मनुष्य प्रकृति की इच्छा और अज्ञानता के कारण होने वाली पीड़ा को दूर कर सकता है, मृत्यु और पुनर्जन्म के चक्र को समाप्त करके व्यक्तिगत आत्मा को पार कर सकता है। उनकी यह शिक्षा धम्म कहलाई। बौद्ध धर्म ने धम्म को महत्व दिया है, जबकि धर्म को कोई स्थान नहीं दिया गया है, क्योंकि धर्म में अलग अलग जातियों के लिए अलग अलग विधियां बताई गई हैं, जबकि धम्म जो संस्कृत के निकट धर्म से ताल्लुक रखता है, लेकिन धम्म में समस्त प्राणियों को एक ही दृष्टि से देखा गया है। बुद्ध की विचारधारा जहां ब्राह्मणों की शिक्षा संस्कृत को देवताओं की भाषा और वेदों को निचली जातियों महिलाओं के लिए वर्जित बताया, तो वहीं बुद्ध की विचारधारा में संस्कृत की बजाय स्थानीय बोली का उपयोग किया गया है। शिक्षा का अधिकार चाहे वह महिलाएं हों या निचले वर्ग के लोग, सभी को मिलने की बात कही गई है। बुद्ध ने पुरोहितों की विचारधारा का विरोध किया। ब्राह्मण कहते हैं कि किसी व्यक्ति की क्षमता और उसके कर्म उसकी जाति के आधार पर तय होते हैं, लेकिन बुद्ध ने इस विचारधारा को मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने जन्म आधारित योग्यता की जगह कर्म आधारित योग्यता पर जोर दिया। उनकी शिक्षा का प्रचार मौखिक रूप से हुआ। इस तरह बौद्ध धर्म में अनेक उपदेश दिए गए हैं जो इंसान को अष्टांगिक मार्ग पर चलना सिखाते हैं। 80 वर्ष की उम्र तक गौतम बुद्ध अपने संदेश के माध्यम से लोगों को जागृत करते रहे और गौतम बुद्ध की मृत्यु 483 ईस्वी कुशीनारा में हुई। बौद्ध धर्म के अनुयायी इसे महापरिनिर्वाण कहते हैं, लेकिन उनकी मृत्यु के मत में बौद्ध बुद्धिजीवियों और इतिहासकारों का एक मत नहीं है। बहरहाल उनकी शिक्षा का प्रचार मौखिक रूप में हुआ, लेकिन गौतम बुद्ध द्वारा दी गई शिक्षा का प्रचार प्रसार सबसे ज्यादा राजा कनिष्क और सम्राट अशोक ने किया। संसार के कई जगहों पर जाकर उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया। 1000 वर्षों तक इसका प्रचार प्रसार जोरों से हुआ, लेकिन धीरे धीरे बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में गिरावट आती गई, जिसकी कई वजह बताई जाती है, जिनमें एक वजह हिंदू धर्म के प्रति शत्रुता और बहुसंख्य वर्ग द्वारा हिंदू धर्म को प्रमुखता दिया जाना बताया जाता है। लेकिन 20वीं शताब्दी में बौद्ध धर्म एक बार फिर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा पुनः उभर कर सामने आया। आधुनिक समाज के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने गौतम बुद्ध की विचारधाराओं को एक बार फिर से लोगों के सामने सरल भाषा में रखा, जिसका परिणाम यह हुआ कि आज भी हमारे समाज में एक वर्ग गौतम बुद्ध को मानता है जो उनकी विचारधारा से सहमत है।
आज की इस वीडियो में हम जैन धर्म के बारे में बात करेंगे। खुदाई के दौरान सिंधु घाटी सभ्यता में मिले शैव धर्म, गोंडी धर्म, बौद्ध धर्म और जैन धर्म के अवशेषों में कौन सा धर्म सबसे प्राचीन है, यह स्पष्ट नहीं है। लेकर इतिहासकारों का अपना अपना मत है, लेकिन कोई भी इतिहासकार इन धर्मों के उद्भव को स्पष्ट नहीं कर पाया है। शैव धर्म और गोंडी धर्म को जहां पुस्तकों में नहीं पढ़ाया गया है, वहीं जैन धर्म और बौद्ध धर्म हमें पुस्तकों में पढ़ने को मिलते हैं, जिसमें जैन और बौद्ध धर्म दोनों ही सबसे प्राचीन धर्म होने का दावा करते हैं। आज की इस वीडियो में हम जैन धर्म के इतिहास की ही बात करेंगे। महावीर स्वामी जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर थे, लेकिन उन्हें जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है, क्योंकि 20वें तीर्थंकर तक जैन धर्म का उतना विस्तार नहीं हो पाया था जितना महावीर स्वामी के काल में जैन धर्म का विस्तार हुआ। जैन धर्म के पहले तीर्थंकर भगवान आदिनाथ थे। भगवान आदिनाथ, जिन्हें ऋषभ देव भी कहते हैं। भगवान ऋषभ देव के संबंध में जैन पुराणों के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि अंतिम कुलकर राजा नाभिराज, जिन्होंने 17 लाख वर्ष की आयु के बाद जैन मुनि बनकर मोक्ष को प्राप्त किया था, का विवाह रानी मरुदेवी से हुआ, जिनके पुत्र ऋषभ देव हुए, जो जैन धर्म के पहले तीर्थंकर हुए और यहीं से तीर्थंकर की परंपरा शुरू हुई। तीर्थंकर का अर्थ होता है तीर्थ की रचना करने वाला, यानी कि जो जन्म मरण के चक्र से मोक्ष तक के तीर्थ की रचना करता है वह तीर्थंकर कहलाता है। और जैन का अर्थ होता है जीतने वाला, जिसने स्वयं को जीत लिया हो उसे जितेंद्रिय कहते हैं। जैन शब्द जिन शब्द से बना है, जिन बना है जी धातु से, जिसका अर्थ है जीतना, अर्थात जिसने स्वयं को जीत लिया उसे जितेंद्रिय कहते हैं। जैन धर्म की हम बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा हम यहाँ पर भगवान ऋषभ देव के बारे में भी जान लें। भगवान ऋषभ देव का विवाह नंदा और सुनंदा से हुआ। ऋषभ देव के 100 पुत्र थे और 2 पुत्रियां थी। उनमें भरत सबसे बड़े एवं प्रथम चक्रवर्ती सम्राट हुए, जिनके नाम पर इस देश का नाम भारतवर्ष पड़ा। दूसरे पुत्र बाहुबली थे, वह भी एक महान राजा थे। अगर आपको प्रथम चक्रवर्ती सम्राट भरत के बारे में जानना है तो Description बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाकर आप राजा भरत के बारे में जान सकते हैं। भगवान ऋषभ देव के बाद कुल 23 तीर्थंकर हुए और 24वें तीर्थंकर महावीर स्वामी कहलाए। महावीर स्वामी का जन्म 540 बीसी में वैशाली में पिता सिद्धार्थ और माता त्रिशला के यहाँ गायत्री कुल में हुआ। महावीर स्वामी के बचपन का नाम वर्धमान था, लेकिन ज्ञान प्राप्ति के बाद उन्हें नया नाम दिया गया महावीर स्वामी का। उनका विवाह यशोदा से हुआ और उन्होंने 30 वर्ष की आयु में गृह त्याग दिया, लेकिन महावीर स्वामी ने गृह त्याग का फैसला अपने बड़े भाई की अनुमति लेकर किया था। महावीर स्वामी के बारे में और भी बहुत सारी ऐसी जानकारी है जिसे अगर हम गौतम बुद्ध से कंपेयर करके जानेंगे तो हम जैन धर्म को ज्यादा अच्छे तरीके से जान जाएंगे। इसीलिए आइए जानते हैं जैन धर्म और बौद्ध धर्म में क्या अंतर था। महावीर स्वामी का जन्म 540 बीसी में वैशाली में हुआ था और मृत्यु 468 बीसी में 72 वर्ष की आयु में बाबापुर में हुई थी। जबकि गौतम बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु में 563 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 80 वर्ष की आयु में हुई थी।
महावीर स्वामी के बचपन का नाम वर्धमान था, लेकिन ज्ञान प्राप्ति के बाद इन्हें नया नाम दिया गया महावीर स्वामी का। वहीं गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था और ज्ञान प्राप्ति के बाद उन्हें गौतम बुद्ध का नाम दिया गया। महावीर स्वामी के पिता का नाम सिद्धार्थ था, जबकि गौतम बुद्ध के पिता का नाम सुदोधन था। महावीर स्वामी की पत्नी का नाम यशोदा था और गौतम बुद्ध की पत्नी का नाम यशोधरा था। महावीर स्वामी गायत्री कुल से संबंध रखते थे और गौतम बुद्ध शाक्य कुल से संबंध रखते थे। महावीर स्वामी ने 30 वर्ष की आयु में अपने बड़े भाई की अनुमति लेकर गृह त्याग कर दिया था, जबकि गौतम बुद्ध ने 29 वर्ष की आयु में गृह त्याग किया था। महावीर स्वामी को ज्ञान प्राप्ति जाम्बेग्राम में हुई थी, जबकि गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति बोधगया में हुई थी। महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति साल वृक्ष के नीचे हुई थी, जबकि गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति पीपल के पेड़ के नीचे हुई थी। महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति के बाद कैवल्य कहा गया, जबकि गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति के बाद बुद्धत्व कहा गया। महावीर स्वामी ज्ञान की प्राप्ति के बाद जिन कहलाने लगे, जिनका अर्थ होता है विजेता। वह अहर्ता भी कहलाए, जिसका अर्थ होता है योगी। उसके बाद फिर निर्ग्रंथ कहलाए, जिसका अर्थ होता है बंधन रहित, और अंत में महावीर स्वामी कहलाए, जिसका अर्थ होता है साधना के प्रति समर्पण। और ऐसा कहा जाता है कि जब वह घर छोड़कर निकले थे तो एक वस्त्र में ही थे और उन्होंने अपना पूरा जीवन एक ही वस्त्र पहनकर कड़ी तपस्या की। एक ही वस्त्र में घूमते रहने के कारण उनके सारे कपड़े फट फट कर गिरने लगे। फिर भी उन्होंने अपनी कठोर तपस्या नहीं छोड़ी। लोग उन्हें पागल समझने लगे, लेकिन महावीर स्वामी ने नग्नता और कठोर तपस्या को अपना सैद्धांतिक जीवन बनाया। ज्ञान प्राप्ति के बाद नग्न रहकर ही उन्होंने अपना पूरा जीवन जैन धर्म के प्रचार प्रसार में लगा दिया। महावीर स्वामी ने 5 शिक्षाओं पर जोर दिया: सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। इन पांचों को मिलाकर जैन धर्म में महाव्रत कहा गया। महावीर स्वामी ने अपना पहला उपदेश राजगृह में दिया था, जबकि गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। महावीर स्वामी ने अपने उपदेश में कहा कि संसार दुख में है और संपूर्ण दुख का जो कारण है वह कर्म फल है, अर्थात हम जैसे कर्म करते हैं वैसे ही हमें फल प्राप्त होता है। उन्होंने इस दुख से मुक्ति के लिए त्रिरत्न का मार्ग बताया, जिसमें सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण की बात कही गई। सम्यक दर्शन मतलब सत्य में विश्वास, सम्यक ज्ञान मतलब वास्तविक ज्ञान, सम्यक आचरण का मतलब होता है सुख दुख में समान भाव रखना। जबकि बौद्ध धर्म में दुखों से मुक्ति के लिए अष्टांगिक मार्ग बताया गया है और वह मार्ग बुद्ध, धम्म और संघ है। महावीर स्वामी आत्मा और पुनर्जन्म में विश्वास रखते थे, जबकि गौतम बुद्ध आत्मा और पुनर्जन्म में विश्वास नहीं रखते थे।
महावीर स्वामी का आत्मा में विश्वास रखने का मतलब है कि हर सजीव वस्तु में आत्मा है, उसे ठेस नहीं पहुंचाना चाहिए। अगर आप उसे ठेस पहुंचाते हैं तो वह हिंसा है, अहिंसा का मार्ग नहीं है। महावीर स्वामी ईश्वर और वर्ण व्यवस्था में विश्वास नहीं रखते थे। गौतम बुद्ध भी ईश्वर और वर्ण व्यवस्था में विश्वास नहीं रखते थे। जैन धर्म के दौरान दो सभा का आयोजन किया गया। प्रथम जैन सभा चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में हुई थी। इस सभा के अध्यक्ष स्थूलभद्र थे, जो आगे चलकर श्वेतांबर के संस्थापक बने। वहीं द्वितीय जैन सभा का आयोजन 1000 वर्ष बाद छठी शताब्दी में वलभी गुजरात में हुआ। महावीर स्वामी ने जैन धर्म के प्रचार प्रसार के दौरान संघ की स्थापना की, जिसमें उनके 11 अनुयायी शामिल थे। इनके अनुयायियों को गणधर कहा गया, लेकिन महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद इनके अनुयायियों में मतभेद शुरू हो गया, जिसके कारण चंद्रगुप्त मौर्य के समय जैन धर्म दो भागों यानी कि दो संप्रदायों में बंट गया, श्वेतांबर और दिगंबर। दिगंबर संप्रदाय में बदलाव को नहीं स्वीकार करने वाले लोग थे और श्वेतांबर संप्रदाय के लोग बदलाव को स्वीकार करने वाले लोग थे। उन्होंने बदलाव को स्वीकार करते हुए श्वेत वस्त्र धारण करना शुरू कर दिया, जबकि दिगंबर में नग्नता को ही अपनाए रखा। दिगंबर संप्रदाय में स्त्रियों के लिए मोक्ष की बात नहीं कही गई है, क्योंकि दिगंबर संप्रदाय में नग्नता को प्राथमिकता दी गई है, जबकि श्वेतांबर संप्रदाय में स्त्रियों के लिए मोक्ष का मार्ग खुल गया। श्वेतांबर महावीर स्वामी को भगवान के रूप में मानने लगे और उन्हें मूर्ति पूजा की तरह पूजने लगे। परिणाम यह निकला कि आज हमें जैन धर्म के कई मंदिर देखने को मिलते हैं। और जब से जैन धर्म दो संप्रदायों में बटा और महावीर स्वामी के बाद जिस तरह से इसका विघटन शुरू हुआ, उस तरह से जैन धर्म की मान्यताओं में भी गिरावट आने लगी और यही कारण रहा कि बौद्ध धर्म की तरह जैन धर्म भी धीरे धीरे समाप्ति की ओर अग्रसर हो गया। अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाले हर सीरीज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।